Hey everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी। यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो, मेरे प्यारे बच्चों, आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे शिप्रा मैम की जबानी। So let's start. Last class में मैंने आप लोगों को क्या पढ़ाया था वो आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। बहुत सारे लोगों ने वो लेक्चर देखा और उनको ये समझ में आ गया है कि अगर हमें ये लेक्चर अटेंड करना है तो पिछला वाला देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लास्ट क्लास में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें समझाई हैं और एक बात और ये चैप्टर पढ़ाने से पहले मैं आपको समझा देना चाहती हूँ मेरे लाल कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम या nervous system, neural control and coordination coordination वाला जो चैप्टर है, NEET में कई बार इस चैप्टर से सवाल बाहर से आ जाते हैं। तो आपको ऐसा लग सकता है कि हम थोड़ा सा एनसीईआरटी के बाहर पढ़ रहे हैं, पर आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी हैं जैसे कि ब्रोका सेंटर, वर्निकी सेंटर, वो एनसीईआरटी में नहीं दिए हुए हैं, पर फिर भी उनके क्वेश्चन NEET में आए हैं, ठीक है। और मैंने आपको वादा किया है कि NEET में जो भी सवाल आएगा उन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो आपको नर्वस सिस्टम में हो सकता है कि मैं थोड़ी सी बाहर की चीज़ें पढ़ाऊं, तो आपको उसके लिए घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है बच्चों। आ गई बात समझ में? पर मैं ये चाहती हूँ कि अगर मैं आपको नर्वस सिस्टम पढ़ा रही हूँ तो एक एक लाइन, एक एक वर्ड, एक एक शब्द, एक एक डायग्राम आपको क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। आप उसे तब तक पढ़ते रहिए जब तक कि वो आपको कंठस्थ होकर आपके दिमाग पर घुस ना जाए। आ गई बात समझ में? So let's start. आज हमें ब्रेन एग्जैक्टली हम जो है डाइसेक्ट करने वाले हैं और इसके इंटरनल पार्ट को पढ़ने वाले हैं। पर इससे पहले कि आज की कहानी मैं शुरू करूं, पिछली कहानी में क्या सीखा था एक बार क्विक रिवीजन ले लेते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। समझ में आई बात? चलिए एक बार मैं क्विक रिवीजन करवा देती हूँ, उसके बाद हम लोग आज की कहानी शुरू करते हैं। लास्ट क्लास में अच्छा रिवीजन भी मैंने उन्हीं चीज़ों का कराऊंगी जो मुझे लगता है, जो चीज़ें टफ हैं, जो मुझे लगता है कि आपको बतानी चाहिए, जो चीज़ें ईजी हैं वो मैं आपको नहीं बताऊंगी, ठीक है। लास्ट क्लास में मैंने आपको पूरा नर्वस सिस्टम का क्लासिफिकेशन बताया था, हालांकि वो क्लासिफिकेशन मैंने आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट में भी बताया था, पर मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं ब्रेन शुरू कर रही हूँ तो ये पार्ट आपको आना चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो मैंने आपको क्या बताई थी, मैंने आपको बताया था, देखिए एक बार क्विक सा मैं डायग्राम ड्रॉ कर दे रही हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि ये cerebrum है अपना, ठीक है, आपको पता होना चाहिए cerebrum है ये अपना, this is the part of forebrain, ठीक है। cerebrum के ऊपर ध्यान से समझना, cerebrum के इस वाले पार्ट में ऊपर ऊपर पता है ये पूरा एरिया कैसा होता है, ग्रे मैटर का एरिया होता है। समझ में आई बात? ग्रे मैटर का एरिया होता है, ये मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था, ठीक है। ये पूरा ग्रे मैटर का एरिया होता है। Cerebrum is the part of forebrain. मैं क्विक रिवीजन दे रही हूँ ताकि आपको कहानी क्लियर हो जाए। This is what, this is the grey matter, ठीक है। ये क्या होता है, ग्रे मैटर होता है, ठीक है। आई बात समझ में? सो ये क्या है अपना ग्रे मैटर है बच्चों। अब आपको ध्यान से ये समझना है कि ग्रे मैटर होता क्या है। कुछ नहीं, grey matter is nothing, it is the group of cyton, that's it. It is the group of cyton. समझ में आई गई, आ गई बात? ग्रुप ऑफ साइटॉन, डन हो गई बात, इतनी बात समझ में आई। अब ऐसा ही ग्रे मैटर, सपोज दैट कि यहाँ से क्या, cerebrum से क्या है, थोड़ा सा और cerebrum अपन इधर बनाते हैं, cerebrum हो गया ये, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आ गया मान लो मिड ब्रेन आ गया, फिर यहाँ से क्या आ गया अपना मान लो पॉन्स आ गया, ठीक है। फिर पॉन्स के बाद ये क्या हो गया अपना मेड्यूला ऑब्लोंगेटा आ गया, और यहाँ से फिर इस छेद से स्पाइनल कॉर्ड बाहर आ गई। अब यहाँ पर क्या होता है, सेरिबेलम होता है। यहाँ पर क्या होता है, सेरिबेलम होता है। इनके बारे में भी मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगी तो टेंशन नहीं लेना। सेरिबेलम के भी और मोटा होता है, सेरिबेलम में तो बहुत ही मोटा होता है। इनके सेरिबेलम के अंदर भी ऐसा ही ग्रे मैटर पाया जाता है। ग्रे मैटर इज नथिंग बच्चों, इट इज द, यहाँ पर भी ऐसा ही ग्रे मैटर पाया जाता है। ये हो गया cerebrum, ध्यान समझना क्योंकि ये आज की कहानी में आपको बहुत हेल्प करेगा। ये हो गया cerebrum और ये हो गया cerebellum. This is the cerebellum, cerebellum is the part of hind brain, ठीक है। पढ़ाऊंगी अभी पार्ट्स के बारे में। ग्रे मैटर क्या होता है? Grey matter is nothing, it is the group of cyton. पर बेटा साइटॉन है तो इसके एक्सॉन भी तो बाहर निकलेंगे, ये निकले इसके एक्सॉन, ठीक है। ये एक्सॉन क्या करते हैं, ये एक्सॉन क्या करते हैं बच्चों, ये एक्सॉन सिग्नल्स को ऐसे करके नीचे से स्पाइनल कॉर्ड की ओर लेकर जाते हैं और स्पाइनल कॉर्ड से ऑर्गन की ओर लेकर जाते हैं ये एक्सॉन, ठीक है। आ गई बात समझ में, इतनी बात क्लियर हो गई। अब आपको मैंने सिखाया क्या था वो मैं अब आपको बता रही हूँ। देखिए, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आते हैं। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ग्रुप ऑफ, ध्यान समझना, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ग्रुप ऑफ एक्सॉन को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रैक्ट। क्या कहते हैं, ट्रैक्ट। तो अगर आपको ये बात समझनी है कि सारे जो एक्सॉन है ये नीचे ऐसे ग्रुप के फॉर्म में नीचे आ रहे हैं, इनको हम एक साथ क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं ट्रैक्ट। आ गई बात समझ में, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं? Okay, now central nervous system में ग्रुप ऑफ, ग्रुप ऑफ साइटॉन को हम क्या कहते हैं बच्चों, इसे हम कहते हैं न्यूक्लियस। क्या कहते हैं, न्यूक्लियस, ठीक है। एक्चुअली ग्रे मैटर में तो पूरा ही साइटॉन भरा है, कहीं कहीं पर ये पूरा क्या है, ये पूरा जो होता है ना, this is called as white matter. Why white is called as white matter?
क्योंकि एक्सॉन के ऊपर माइलिन शीथ होती है और माइलिन शीथ की उपस्थिति की वजह से जितने भी एक्सॉन निकल रहे हैं, क्योंकि पूरा साइटॉन ऊपर है, एक्सॉन नीचे आ रहे हैं, एक्सॉन नीचे आ रहे हैं, और जो भी सिग्नल, देखिए cerebrum जो होता है ना, ये जितने भी डिसीजन आपकी बॉडी में हो रहे हैं ना, ये पूरा cerebrum लेता है। Cerebrum is the part of forebrain. जितने भी डिसीजन हो रहे हैं वो सब कौन लेता है? cerebrum लेता है। मान लो गर्म तवे पे हाथ रख दिया आपने, अब उस गर्म तवे से आपको हाथ उठाना है तो cerebrum आपको बोलेगा कि हाथ उठाओ, तो cerebrum से सिग्नल को नीचे जाना है, स्पाइनल कॉर्ड से होते हुए आपके हाथ तक जाना है। तो भैया ऐसा है कि ग्रुप ऑफ एक्सॉन नीचे आएंगे और सिग्नल लेकर जाएंगे इफेक्टर ऑर्गन तक। इन ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स को, एक्सॉन्स को हम क्या कहते हैं? ट्रैक्ट कहते हैं। समझ में आ गई बात इतनी? अब ऐसे ही व्हाइट मैटर के बीच बीच में भी कुछ ग्रे मैटर या ग्रुप ऑफ साइटॉन पाए जाते हैं, जिन्हें हम न्यूक्लियस के नाम से जानते हैं। क्या, किसके नाम से जानते हैं? न्यूक्लियस के नाम से जानते हैं। So nucleus is not the cell nucleus, here the means of nucleus is the group of cyton. समझ में आ गई बात? ऐसे ही मैंने आपको सिखाया था कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, ध्यान समझना, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में ग्रुप ऑफ एक्सॉन को हम क्या कहते हैं? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में ग्रुप ऑफ एक्सॉन को हम क्या कहते हैं बच्चों? हम इसे कहते हैं नर्व। समझ में आई बात? क्या कहते हैं? नर्व। और ग्रुप ऑफ, यहां से ऐसा कर देती हूं, और ग्रुप ऑफ साइटॉन को हम क्या कहते हैं? ग्रुप ऑफ साइटॉन को हम कहते हैं गैंग्लिया। ये दोनों में अंतर है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये बात समझ में आई? तो आपने क्या देखा कि जैसे cerebrum से ग्रुप ऑफ एक्सॉन नीचे आकर आ रहे हैं, फिर स्पाइनल कॉर्ड में जा रहे हैं, फिर स्पाइनल कॉर्ड से ऑर्गन तक जा रहे हैं, ऐसे ही ऑर्गन से group of neuron spinal cord से आते हैं, फिर यहाँ medulla oblongata, pons, mid brain से होते हुए cerebrum तक जाते भी हैं। तो इसका मतलब ये कि जो ग्रुप ऑफ एक्सॉन्स हैं, जिन्हें हम ट्रैक्ट कहते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, वो ऑर्गन से सिग्नल लेकर cerebrum की ओर जाते हैं, which is called as ascending signal, और सिग्नल लेकर आते भी हैं which is called as descending signal. Signal लेकर जा रहे हैं तो कौन से न्यूरॉन लेके जाएंगे मेरे लल्ला? Sensory neuron. सिग्नल लेकर आ रहे हैं तो कौन से एक्सॉन सिग्नल लेकर आ रहे हैं? मोटर एक्सॉन। ये आपको पता होना चाहिए। ये लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था, बताया था, समझाया था। समझ में आ गई बात? इतनी बात क्लियर हो गई। आज हम पढ़ रहे हैं ब्रेन का detail, so let's start with this. कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए, बस आपको नाम याद रखना है कि यहाँ पर न्यूक्लियस का मतलब किसी एक सेल का न्यूक्लियस नहीं है बच्चों, यहाँ पर न्यूक्लियस का मतलब है ग्रुप ऑफ साइटॉन, यहाँ पर ट्रैक्ट का मत है, मतलब है ग्रुप ऑफ एक्सॉन। समझ में आई बात? अभी हम पीएनएस के बारे में नहीं बात कर रहे हैं, पर पीएनएस में भी मैंने आपको बता दिया कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में ग्रुप ऑफ एक्सॉन्स को हम कहते हैं क्या? नर्व, और ग्रुप ऑफ साइटॉन को गैंग्लिया। ठीक है, चलो आ जाओ।
अब ध्यान से समझना, अब जो क्लासिफिकेशन मैं आपको पढ़ा रही हूँ, हालांकि मैंने लास्ट क्लास में भी आपको बताया था, पर आज क्लासिफिकेशन बता रही हूँ क्योंकि इसके बाद मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिजाइन करवाऊंगी जिसका नाम है वेंट्रिकल्स, ठीक है। लास्ट क्लास में मैं यहाँ पर लिखती भी जाती हूँ, लास्ट क्लास में मैंने आपको सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड के बारे में पढ़ाया था और मैंने आपको सिखाया, समझाया, बताया था कि अगर वैसे तो सबका दिमाग ही खाली होता है, पर एक्चुअली किसी का दिमाग खाली नहीं मान सकते हम, क्योंकि आपके दिमाग में एक फ्लूइड होता है, एक तरल पदार्थ होता है जिसका नाम होता है सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड, जो आपको बेयोंसी प्रोवाइड करता है। इसलिए डेढ़ केजी का वेट होने के बावजूद ब्रेन का हमें पॉइंट एट केजी का फील होता है, प्रोटेक्शन देता है, ये ट्रांसफर न्यूट्रिएंट एंड एक्सक्रीशन का काम करता है, ये मीडियम प्रोवाइड करता है, बहुत सारे इसके काम होते हैं। तो ब्रेन जो होता है उसमें अलग अलग वेंट्रिकल्स होते हैं, जैसे हार्ट में वेंट्रिकल होते हैं ना बच्चों, वैसे ही ब्रेन में भी वेंट्रिकल्स होते हैं। वो वेंट्रिकल्स इज व्हाट, जैसे हार्ट में ventricle is what, it is a chamber ना, वैसे ही आपके बॉडी के ब्रेन जो है उसके अंदर जो वेंट्रिकल्स होते हैं ये भी चैम्बर्स हैं जिसमें सीएसएफ भरा होता है। आज मैं आपको बताऊंगी कि mid brain, fore brain, mid brain, hind brain में कितने वेंट्रिकल्स हैं, उनकी क्या पोजीशन है, आज हम सीखेंगे। So let's start. As we know that इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि we have three parts of the brain. One is the fore brain, second is मेरे लाल मिड ब्रेन, ठीक है, second is what, second is the mid brain, ठीक है, एंड थर्ड इज व्हाट बच्चों, हिंड ब्रेन, ठीक है, third is what, hind brain. कभी कभी इस बोर्ड देवता को ऐसा लगता है कि इसको चंडाली चढ़ जाती है, क्यों? हे भगवान प्लीज ऐसे मत करो यार, मेरे बच्चों को पढ़ाने दो, उनके भविष्य, देखो देखो देखो, इनके भविष्य का भला होने दो। चलो, so basically we have three types of brain बच्चों, fore brain, mid brain and hind brain, ठीक, fore brain, fore brain, mid brain. Actually mid brain आपको दिखाई नहीं देता, पता है, मिड ब्रेन में आपको डिजाइन बताऊंगी जरूर कैसी है, पर पता है इतना बड़ा फोर ब्रेन का cerebrum होता है ना कि वो मिड ब्रेन को छुपा लेता है, तो इसलिए वो दिखता ही नहीं है, ठीक। आ जाओ, फोर ब्रेन के basically we have to learn three things. One is the olfactory lobe. आपको पता है कि आपके एनसीईआरटी में दो ही दिया है, पर मैं तीसरा भी बताना चाहूंगी, ठीक है, क्योंकि पता है मैं, मैंने ये चीज नोटिस की है कि ये वाला जो हिस्सा है ना नर्वस सिस्टम का, देखो लोगों को ये पढ़ने में बहुत जटिल लगता है, क्योंकि पता है हम इमेजिन नहीं कर पाते। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है ना कि हम ब्रेन का जो पार्ट है उसको इमेजिन नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि कभी देखा ही नहीं है। और हम, हम जैसे मान लो ऐसा मैं आपको ब्रेन दिखा रही हूँ, तो सेम चीज अगर आपको ऐसी इधर भी इमेज करनी होगी ना या इमेजिनेशन करना होगा तो आपको डिफिकल्टी फील होगी। समझ में आई बात? जैसे कि यहाँ पर एक सेरिबेलम है तो यहाँ पर भी तो है, इसलिए आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, डिफिकल्टी होती है। पर घबराने की जरूरत नहीं है, कुर्सियों की पेटियां बांध लीजिए और मैडम के साथ पढ़ते जाइएगा तो एक दिन जो है सफल हो जाइएगा। चलिए, फोर ब्रेन के तीन हिस्से होते हैं, से, अ, Olfactory lobe, cerebrum and diencephalon, ठीक है, डाइएनसेफेलॉन, ठीक है। यहीं से शुरू करती हूँ कहानी जिससे आपको और ज्यादा क्लियर हो जाए। देखो olfactory lobe का कोई पार्ट नहीं पढ़ाऊंगी। cerebrum जो होता है ना, cerebrum जो है वो बहुत सारे लोब्स में डिवाइड होता है, समझे बात को। जैसे कि जो आपका स्कल होता है वो आठ हड्डियों से बना होता है, उन आठों हड्डियों के नीचे जो लोब होता है वो ही cerebrum का लोब है। जैसे फ्रंटल लोब, पैराइटल लोब, ठीक है, फ्रंटल लोब, जैसे ये हो गया फ्रंटल लोब, देखो चश्मा उतार के बताती हूँ तो ज्यादा बढ़िया समझ में आएगा, है ना। ये हो गया फ्रंटल लोब, ये ये हो गया फ्रंटल लोब, ये जो हो गया ये हो गया पैराइटल लोब, ठीक है, ये जो लोब हो गया पैराइटल, ये जो हो गया टेम्पोरल लोब, ठीक है। और ये बच्चों पीछे चोटी हटाती हूँ और दिखाती हूँ, ये हो गया ऑसिपिटल, समझे ना मेरी बात को। तो आपका जो cerebrum होता है वो अलग-अलग लोब्स में डिवाइड होता है, ठीक है, अलग-अलग हिस्से होते हैं, ठीक है। पूरा cerebrum एक ही फंक्शन नहीं करता रहता, हर लोब एक अलग-अलग फंक्शन को परफॉर्म करता है। और मैं बताऊं, सेरिब जितने भी डिसीजन तुम्हारी बॉडी में होते हैं, फोर ब्रेन का ये जो cerebrum हिस्सा होता है यही करता है। It that is why it is the largest part of the brain. सारे काम जब सारे डिसीजन इसी को लेना तो यही रहेगा ना भाई, घर के जो बड़ा बुजुर्ग रहता है जो सब डिसीजन लेता है वही सबसे बड़े ओहदे में रहता है ना। तो cerebrum के अलग-अलग लोब होते हैं जो अलग-अलग काम करते हैं, जैसे कि फ्रंटल, ठीक है, जैसे कि parietal, frontal, parietal, occipital, occipital, temporal, ठीक है। मैंने आपको पोजीशन भी बता दी। तो ये हड्डियां हैं, हड्डियों के नीचे जो ब्रेन का हिस्सा आता है वो उसके लोब्स हो गए, डन हो गया। तो cerebrum में ये लोब्स पाए जाते हैं, लोब्स का मतलब हिस्सा, और ये अलग-अलग फंक्शन को कंट्रोल करते हैं। आइए बच्चों, डाइएनसेफेलॉन, आपको पता है cerebrum इतना बड़ा होता है कि वो डाइएनसेफेलॉन को भी छुपा लेता है, ठीक है। डाइएनसेफेलॉन जो है ना, एक्चुअली ये स्ट्रक्चर जो है ये विभिन्न प्रकार के स्ट्रक्चरों से मिलकर बना हुआ है, समझे बात को। डाइएनसेफेलॉन विभिन्न प्रकार के स्ट्रक्चरों से मिलकर बना हुआ है। डाइएनसेफेलॉन के जो स्ट्रक्चर पाए जाते हैं वो थर्ड वेंट्रिकल का हिस्सा है। वेंट्रिकल मतलब, वेंट्रिकल मतलब बच्चों चैम्बर, जिसके अंदर क्या भरा होगा बच्चों, सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड, पूरे ब्रेन में भरा रहता है, पर हम चैम्बर्स की बात अभी कर रहे हैं। ये सेरिब डाइएनसेफेलॉन जो है ये तीन हिस्सों से मिलकर बनता है। सबसे पहला हिस्सा इज द एपिथैलेमस, ठीक है। एपिथैलेमस का कोई रोल नहीं है, ये कोई सिग्नल विग्नल ट्रांसमिट नहीं करता है, ठीक है। दूसरा होता है थैलेमस, इसके पास एक पीनियल ग्लैंड होती है जो हार्मोन सिक्रीट करती है। एपिथैलेमस के पास एक पीनियल ग्लैंड होती है। कौन सी ग्लैंड होती है बच्चों? पीनियल ग्लैंड होती है। हम लोग एक, एक न्यूक्लियस क्या होता है बच्चों? Group of cyton. तो हम क्या बात कर रहे हैं अभी, पीनियल, अभी इसको छोड़ो, एपिथैलेमस, थैलेमस, हाइपोथैलेमस से मिलकर डाइएनसेफेलॉन बनता है।
एपिथैलेमस के पास पीनियल ग्लैंड होती है। ग्लैंड क्या करेगी बाद में बात करेंगे। फिर हो गया मेरे बच्चों थैलेमस, ठीक है, फिर क्या हो गया बच्चों थैलेमस, और फिर हो गया हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस का भी हम लोग फंक्शन पढ़ेंगे। डन हो गई इतनी बात, कोई दिक्कत इसमें। अब ऐसा मैंने क्यों बताया, मिड ब्रेन के हिस्से भी नहीं बता रही हूं मैं कि मिड ब्रेन भी पढ़ाऊंगी, कल मैंने मिड ब्रेन के दो पार्ट बता दिए थे, पर अभी मिड ब्रेन जानने की जरूरत आपको नहीं है। हिंड ब्रेन के तीन हिस्से, हाइंड ब्रेन, हिंड ब्रेन, जो मन करे वो बोलो यार, ठीक है। हिंड ब्रेन के तीन हिस्सों के बारे में मैं बात करूंगी। पिंक कलर लेती हूँ यार, कभी कभी तो लगता है पिंक कलर मुझे बहुत अच्छा लगता है इस बोर्ड पे। हिंड ब्रेन के मैं तीन हिस्सों के बारे में बात करूंगी बच्चों। नंबर वन, देखो इसको भूते बोर्ड को देखो देखो देखो, मान नहीं रहा ये। हिंड ब्रेन के तीन हिस्सों के बारे में बात करूंगी मैं। सबसे पहला कौन सा हिस्सा है? सबसे पहला है अपना पॉन्स, ठीक है, सबसे पहला क्या है? पॉन्स। दूसरा है सेरिबेलम, दूसरा है सेरिबेलम, ठीक है। तुमको पता है सेरिबेलम को क्या कहते हैं? हैं? जैसे कि मान लो मैं एक बड़ी शिप्रा हूं, ऐसे ही कि कोई छोटी शिप्रा हो जाए, समझो मान लो कि मैं एक बड़ी शिप्रा हूं, ऐसे ही कोई छोटी शिप्रा हो जाए, तो तुम क्या बोलोगे? Sister of the Shipra, baby Shipra, कुछ भी कह सकते हो ना। तो सेरिबेलम को हम बेबी cerebrum कहते हैं। और तीसरा इसका हिस्सा होता है medulla oblongata, medulla oblongata. Madam ये कल हमको आप बता चुकी थी, तो मेरे को आज भी बताने का मन है, क्योंकि अब जो कहानी मैंने आपको समझानी है उसमें मैं ये सारे पार्ट को डिजाइन करूंगी। समझे बात को? कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है आपको अभी तक? बिल्कुल सटासट चकाचक जीवन चल रहा है ना आपका। आइए पहले हम एक रफ डायग्राम को ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले let me draw the skull. ये हो गया स्कल, ठीक है। ये क्या हो गया बच्चों अपना स्कल, ठीक है, स्कल खोपड़ी है ना। अब इस खोपड़ी में ऐसा एक छेद पाया जाता है, ठीक है। इस छेद को हम कहते हैं फोरामेन, ठीक, क्या कहते हैं? फोरामेन ऑफ मोनरो, ठीक है, foramen of Monro, no no, foramen of, अरे यार, फोरामेन ऑफ मैग्नम, ठीक है, फोरामेन ऑफ मैग्नम, ठीक है। ये फोरामेन ऑफ मैग्नम क्या है? ये स्कल है बच्चों, ठीक है। ये क्या है आपका स्कल, ये खोपड़ी। मैं एक एक स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, ठीक है। कान खोल के सुनियो बात मेरी, जो ना सुनियो तो समझ में ना आइयो तो फिर मुझे बोलियो नहीं, ठीक है। तो ये क्या हो गई, छेद हो गया खोपड़ी पे, जिससे क्या पास होती है बच्चों, जिससे पास होती है आपकी स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, जिससे क्या पास होती है आपकी स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, ये क्या हो गई अपनी स्पाइनल कॉर्ड। ठीक है, अब इस स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर जस्ट ऊपर क्या पाया जाएगा बच्चों, ध्यान से समझो। सबसे पहला हिस्सा हम क्या बात कर रहे हैं, सबसे पहला हिस्सा हम बात कर रहे हैं मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। एक एक करके बनाओ, ब्रिज बनाओ, ठीक है। सबसे पहला हिस्सा क्या हो गया बच्चों, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। ध्यान से देखते जाना है ना, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा से ही ये स्पाइनल कॉर्ड पास होती है, ठीक है। मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, मैं हिंड ब्रेन से फोर ब्रेन की ओर जा रही हूँ, ठीक है। मेड्यूला ऑब्लोंगेटा किसका हिस्सा है, देखो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा किसका हिस्सा है, it is the part of the hind brain, ठीक है। तो यहां पर मैंने मेड्यूला ऑब्लोंगेटा बना दिया, ठीक है, समझे। मेड्यूला ऑब्लोंगेटा के बाद कौन सा हिस्सा है, पॉन्स और सेरिबेलम हमको बनाना है। चलिए बना लेते हैं, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। पॉन्स और सेरिबेलम, चलो मैं बनाती हूँ, पॉन्स बना लेती हूँ सबसे पहले। ये देखो, ये बना लिया मैंने पॉन्स, लेबल कर दूं मैं इसको, कोई टेंशन नहीं है। ये हो गया अपना पॉन्स, वेरोलाई कहते हैं, पॉन्स बस लिख दे रही हूं मैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या, ओ, ओए, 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 उसके बाद what you have to draw the cerebellum. अब बहुत सारा बच्चा लोग ये सोच रहा होगा, जिसने अभी तक नर्वस सिस्टम नहीं पढ़ा होगा वो सोच रहा होगा, जिसने थोड़ा पढ़ा होगा उसको आइडिया होगा। उनको ये लग रहा है कि सेरिबेलम मैं इसके ऊपर ही बना दूंगी, जबकि मैं ऐसा नहीं बनाऊंगी, लास्ट क्लास में मैंने आपको बनाया है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, सेरिबेलम मैं कहां पर बना रही हूँ वो ध्यान से देखना। सेरिबेलम मैं बना रही हूँ यहां पर, ठीक है, ये बना लिया मैंने सेरिबेलम, ठीक है। अब ध्यान से समझना बच्चों, ठीक है, मैं इधर मोटा बना दिया इसलिए मुझे ऐसा बनाना पड़ा। सेरिबेलम मैं बना रही हूं ऐसा। अब मैंने दो क्यों बनाए, क्योंकि जैसे कि cerebrum दो हिस्सों में डिवाइड होता है, जैसे cerebrum होता है ना वो ऐसा होता है, ठीक है, ऐसा होता है cerebrum, फोर ब्रेन का पार्ट होता है, दो हिस्से होते हैं। वैसे ही सेरिबेलम के भी दो हिस्से हैं, एक इधर एक इधर, तो एक तो दिखता है दूसरा नहीं दिखता, इसलिए मैंने दो बना दिए। तो ये क्या लिख देती हूँ मैं इसको, इसको मैं लिख देती हूँ cerebrum. cerebrum कभी भी लाइन में नहीं आता, cerebrum कभी भी लाइन में नहीं आता, वो साइड पे लगा होता है, at the, at the dorsal side of the pons and the medulla oblongata. Done हो गई, इतनी बात समझ में आ गई आपको। चलिए आगे की बात करती हूँ मैं आपसे। चलिए उसके बाद let me draw the mid brain. ये क्या हो गया आपका मिड ब्रेन, ठीक है। मिड ब्रेन को ऐसे ही बना देते, कोई टेंशन नहीं, क्योंकि मिड ब्रेन जनरली हमको दिखाई नहीं देता है, ठीक है, समझे बात को, है। अब ध्यान से समझना, थोड़ा सा कलर कर दूं क्या तो आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। Let me highlight the things, then you understand easily the. So मैं यहाँ पर येलो कलर किसको दे रही हूँ, yellow colour I am going to give the medulla oblongata. Medulla oblongata को मैंने येलो येलो डर्टी फेलो दे दिया, ठीक है, क्योंकि सारे गा-, गंदे काम इन्हीं को करना है दुनियादारी में, ठीक है। उसके बाद रेड कलर में किसको दे दे रही हूँ, ये दे दे रही हूँ मैं किसको, ये हो गया मेरा पॉन्स, ठीक है, ये हो गया मेरा पॉन्स। ये जो रेड रेड हिस्सा है ये हो गया पॉन्स, जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं हो, अलग अलग कलर के दे दे रही हूँ। और ब्लू हिस कलर का जो हिस्सा है ब्लू जो कलर है वो मैं दे दे रही हूँ डाइएनसेफेलॉन को, ठीक है। कलर से आप जो है पता लगा सकते हैं कि कौन सा हिस्सा कौन सा है, ठीक है। ओके, नाउ थोड़ा सा हाईलाइट कर दे रही हूँ। So this is the pons, ठीक है, this is the cerebrum, this is the medulla oblongata. कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। मिड ब्रेन को भी कोई कलर दे देती हूँ, बेचारा वो क्यों खाली रह जाए। कौन सा कलर दूं? हम्म, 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 ग्रीन दे देती हूँ, है ना, मिड ब्रेन को ग्रीन। चलो अब आप ध्यान से समझना, ठीक, ये हो गए अपने ब्रेन के कुछ हिस्से। अब ध्यान से समझना मेरे बच्चों बात, ठीक है, हम्म, हम्म, हम्म। ध्यान से समझो क्या बोल रही हूं मैं। अब हम मिड ब्रेन के ऊपर, ध्यान समझो, ये हिंड ब्रेन हो गया, ये पूरा ब्रेन के अंदर ही सारी कहानी चल रही है, ठीक है। अब ये वाला जो पूरा पार्ट है ना, ध्यान समझना, इसके ऊपर ये पूरा मैं पहले cerebrum ही बना देती हूँ, है ना। मिड ब्रेन हो गया, मिड ब्रेन हो गया, थोड़ा सा मुझे और पतला लेना पड़ेगा, मिड ब्रेन हो गया, ऐसा बनाते हूँ अपन, ये ये दिख रहा है आपको, ये, ठीक है। अब ऐसे ही बनेगा, कोई टेंशन नहीं लेना है। This is the cerebrum, this is the cerebrum, ठीक है। मैडम आपने डाइएनसेफेलॉन नहीं बनाया अभी, है ना, क्यों नहीं बनाया? क्योंकि मिड ब्रेन जैसे अंदर घुसा हुआ है ना, वैसे डाइएनसेफेलॉन भी अंदर घुसा हुआ रहता है, इसलिए मैं आपको अभी बता रही हूँ कैसा है। देखो <clears throat> क्या होता है, ये जो मिड ब्रेन है ना, इसके ऊपर एक ऐसा चैम्बर पाया जाता है, ठीक है, ध्यान समझना, मिड ब्रेन के ऊपर ऐसा एक चैम्बर पाया जाता है, समझो बात को क्या बोल रही हूं मैं, ठीक है। मिड ब्रेन के ऊपर ऐसा एक चैम्बर पाया जाता है, ठीक, ये चैम्बर, ओके, मिड ब्रेन के ऊपर ऐसा एक चैम्बर पाया जाता है, ठीक है। चैम्बर है तो इसको हम क्या कह सकता हूं, ब्लू कलर से मुझे कलर करना पड़ेगा, where is the blue colour, ठीक है, here it is. सो ये चैम्बर जो है, ये एक ब्लू कलर मैंने देखो इस पर भर दिया, ध्यान समझना, मिड ब्रेन cerebrum समझ गए ना, cerebrum के अंदर मिड ब्रेन बनाया मैंने, दिखता नहीं है, ये सब तो स्ट्रक्चर दिखते ही है, ये पूरा ब्रेन है ना, ये पूरा ब्रेन है, ओके, दिस इज पूरा ब्रेन, ठीक है। जो हम देखते हैं तो हम cerebrum को देखते हैं, पर उसके नीचे सारे स्ट्रक्चर होते हैं। मिड ब्रेन इतना अंदर ऐसा ऐसा होता है कि मिड ब्रेन कुछ भी नहीं दिखता, ऐसा नहीं कि इसके अंदर है बट दिखता नहीं, इसलिए मैंने ऐसा बनाया है। अब ध्यान से समझना मेरी बात को, क्या बोल रही हूं मैं, जो नहीं समझोगे फिर काम गड़बड़ हो जाएगा। अब होता क्या है कि मिड ब्रेन के ऊपर होता है एक चैम्बर, ठीक है, चैम्बर के अंदर एक फ्लूइड भरा हुआ है, ठीक है, चैम्बर के अंदर एक फ्लूइड भरा हुआ है। This fluid is called as CSF। क्या कहते हैं इस फ्लूइड को? सीएसएफ कहते हैं। और इस चैम्बर का नाम पता है क्या है बच्चों? इस चैम्बर का नाम है थर्ड वेंट्रिकल। क्या है? थर्ड वेंट्रिकल, ठीक है। अब ध्यान से समझना, मिड ब्रेन के ऊपर ही डाइएनसेफेलॉन होता है। कैसे होता है वो ध्यान से समझो, क्योंकि अभी मैं इसको सेपरेटली भी बनाऊंगी, पर अभी थोड़ा सा समझा देती हूँ तो ज्यादा क्लियर हो जाएगा।
ये जो थर्ड वेंट्रिकल आपको दिख रहा है ना, इसके सामने सामने का ये जो फ्लोर दिख रहा है, ये देखो पीछे का हिस्सा, ठीक है, पीछे का हिस्सा, थर्ड वेंट्रिकल के पीछे का हिस्सा दिख रहा है आपको एक। This is called as hypothalamus, this is called as hypothalamus, ठीक है। अभी मैं इसका एक और अच्छा डायग्राम बनाऊंगी, ओके। अब ध्यान से समझो, इस वेंट्रिकल के दोनों तरफ ऐसे एक कुछ राउंड स्ट्रक्चर दिखेंगे। These round structure is what? This is the nucleus. This is what बच्चों? This is the nucleus. This is called as thalamus. इसे क्या कहते हैं बच्चों हम? थैलेमस, ठीक है, ओके। इसके ऊपर पिट्यूटरी ग्लैंड भी लगी रहती है इस हाइपोथैलेमस के ऊपर, ठीक है। और ये जो पिछला हिस्सा, जो इस वेंट्रिकल का पीछे का हिस्सा है, this is called as epithalamus, this is called as epithalamus. Done हो गई इतनी बात, समझे आप मेरी बात को? क्या समझे? ध्यान से देखो। स्कल है, स्कल में एक छेद है, छेद से निकलता है स्पाइनल कॉर्ड, छेद के ऊपर होती है मेडुला ऑब्लोंगेटा, मेडुला ऑब्लोंगेटा के ऊपर होता है पॉन्स, और इन दोनों के पीछे होता है क्या? सेरिबेलम, साइड में होता है, ठीक है। ये तीनों किसके पार्ट हैं? This is the hind brain, this is what? This is the hind brain. अभी मैं आपको थोड़ा और नीचे बनाऊंगी ये डायग्राम, तब आपको और क्लियर हो जाएगा। अब ध्यान से समझना, एक्चुअली ये जो cerebrum मैंने आपको बनाया ना, ये यहां से ऐसा बनाना चाहिए था मुझे। This is the good, okay, ये सही है, ये सही है, हाँ ये सही है, ठीक है ना, ये सही है। सो ये cerebrum हो गया। अब ध्यान से समझना, मिड ब्रेन आप देख रहे हैं। अब आपको अगर दिख रहा होगा कि मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन तीनों, तीनों cerebrum के नीचे दिखाई दे रहे हैं। ये देखो मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन को देखो, तीनों cerebrum के नीचे दिखाई दे रहे हैं ना, ये ब्रेन स्टेम बनाते हैं। खैर उसके बारे में भी हम बात करेंगे। मिड ब्रेन के ऊपर एक चैम्बर होता है, ठीक है। मिड ब्रेन के ऊपर क्या होता है? एक चैम्बर होता है। इस चैम्बर के देखो, ये चैम्बर कैसा है बच्चों? ऐसा है ये चैम्बर, ठीक है। ये चैम्बर कैसा है? ऐसा, ठीक है। इस चैम्बर में क्या भरा हुआ है बच्चों? इस चैम्बर में भरा हुआ है पानी, पानी मतलब सीएसएफ, ठीक है। इस चैम्बर का नाम है थर्ड वेंट्रिकल। इस चैम्बर का नाम क्या है बच्चों? थर्ड वेंट्रिकल, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ब्रेन में अलग-अलग प्रकार के चैम्बर होते हैं। कितने चैम्बर होते हैं? चार चैम्बर। अभी मैंने आपको डिस्क्लोज किया तीसरा चैम्बर जो मिड ब्रेन के ऊपर होता है। अब इसके सामने का जो हिस्सा होता है, मतलब एक्चुअली दिस इज नॉट सामना, दिस इज द पीछे का हिस्सा, ठीक है। इसके जो पिछले हिस्से का हिस्सा होता है इसको कहते हैं हाइपोथैलेमस, ठीक है। क्या कहते हैं बच्चों इसको हम? हाइपोथैलेमस, ठीक है। हाइपोथैलेमस ये हिस्सा, ये हिस्सा इज कॉल्ड एज हाइपोथैलेमस, जिसमें पिट्यूटरी ग्लैंड लगी हुई होती है। इसका जो फ्रंट हिस्सा होता है इसमें लगी होती है पीनियल ग्लैंड, और इसे हम कहते हैं, this is the pineal gland, और इसे हम कहते हैं एपिथैलेमस। और यहाँ पर इसके साइड बाय साइड ऐसे एक सॉलिड स्ट्रक्चर लगे होते हैं जिसे हम कहते हैं थैलेमस, ठीक है।
तो एपिथैलेमस, थैलेमस और हाइपोथैलेमस ये तीनों मिलकर बनाते हैं डाइएनसेफेलॉन। तो डाइएनसेफेलॉन कुछ नहीं है बच्चों, थर्ड वेंट्रिकल के चारों तरफ जो भी संरचनाएं प्रेजेंट होती हैं उनको इकट्ठा हम डाइएनसेफेलॉन कहते हैं, जो कि मिड ब्रेन के ऊपर प्रेजेंट होती हैं। So all the structure which is present into this ventricle, this is called as diencephalon. पर ये आपको दिखेंगी नहीं क्योंकि ये cerebrum के नीचे आ जाती हैं। cerebrum देखो सबको तो ढका हुआ, मिड ब्रेन भी नहीं दिख रहा आपको। समझ में आ गई बात? इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। चलो बच्चों, अब मैं जो कहानी आपको समझा रही हूँ बिल्कुल कान खोल कर सुनना बात। इतनी बात आपको क्लियर हो गई है ना कि हमारे ब्रेन में कौन-कौन से पार्ट हो रहे हैं अभी। ये जो पूरा हिस्सा, ये जो पूरा हिस्सा आपको दिख रहा है ना, ये पूरा हिस्सा फोर ब्रेन है, ठीक है। मिड ब्रेन होता है, फोर ब्रेन जो होता है वो मिड ब्रेन को ढके हुए रहता है, ठीक है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। अब मैं आपको क्या बता रही हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया कि लोग सोचता है कि ये कुछ काम वाम करते नहीं हो क्या, तुम्हारा दिमाग खाली है क्या? बेटा दिमाग तो सबका खाली होता है, पर बात इतनी है कि उस दिमाग में एक पानी भरा होता है जिसे कहते हैं सीएसएफ। अब ध्यान से समझो, ब्रेन जो होता है ना, उसमें ब्रेन जो पूरा आपका ये जो पूरा ब्रेन दिख रहा है, this is the hind brain, this is the mid brain, this is the fore brain, इसमें ना अलग-अलग वेंट्रिकल्स होते हैं। वो कहाँ है, उनकी पोजीशन क्या है, वो मैं अब आपको बता रही हूँ। देखो ध्यान समझना, ventricles of brain. अब हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, ventricles of brain, ठीक है, ध्यान से समझना। Ventricles of brain, then I will start the fore brain, cerebrum start कर लूंगी, ठीक है। पर मैं सब पोजीशन वगैरह बता दूं कि कहाँ किसकी पोजीशन है, मेडुला ऑब्लोंगेटा कहाँ है, पॉन्स क्या है, फलाना क्या है, ढमका क्या है, तो आप थोड़ा सा निश्चिंत रहोगे, ठीक है। ventricles of brain, ठीक है। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि वेंट्रिकल्स का मतलब क्या होता है। वेंट्रिकल्स का मतलब होता है चैम्बर्स, ठीक है। और ये कैसे चैम्बर होते हैं बच्चों, these are the fluid filled chambers. कैसे चैम्बर है ये, these are the fluid filled chambers. कैसे चैम्बर होते हैं मेरे लाल, मेरे बच्चों, मेरे हरे, पीले, नीले, गुलाबी, ये फ्लूइड फिल्ड चैम्बर्स होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं ये चैम्बर ब्रेन के अंदर? ये फ्लूइड कौन सा है, मैं पहले तो ये पता होना चाहिए। फ्लूइड है सीएसएफ। कितने चैम्बर होते हैं ब्रेन के अंदर? चार। कितने चैम्बर होते हैं बच्चों? चार। इन्हें हम क्या कहते हैं? वेंट्रिकल। इन्हें हम क्या कहते हैं? वेंट्रिकल। ओके, इतनी बात आपको क्लियर हो गई। एक रफ डायग्राम ड्रॉ करके दिखाती हूँ, ध्यान से समझना। ये एक वेंट्रिकल है, ये दूसरा वेंट्रिकल है, ठीक है, ओके। ये हो गया तीसरा वेंट्रिकल, ठीक है, और ये हो गया, किसी और कलर से बनाऊंगी मैं, और ये हो गया आपका चौथा वेंट्रिकल, ठीक है, ये हो गया चौथा वेंट्रिकल, डन, ओके। अब ध्यान से समझना ये कैसे बनाया मैंने, ध्यान समझो। ये दोनों वेंट्रिकल फर्स्ट और सेकंड अगर आप देख रहे होंगे तो ये आपस में कैसे हैं, जुड़े हुए हैं। मतलब क्या है कि एक ये वेंट्रिकल जो है एक cerebrum में है, दूसरा वेंट्रिकल दूसरे सेरिब्रल हेमिस्फीयर में है। तो ये दोनों वेंट्रिकल कहाँ पाए जा रहे हैं, cerebrum में।
cerebrum में। समझे बात को क्या बोल रही हूं मैं कि वेंट्रिकल कहाँ है, ऐसे वेंट्रिकल कैसे होता है, ये ऐसा है ये वेंट्रिकल, ठीक है। तो ऐसा ही एक इधर इधर वाले cerebrum में है और ऐसा ही एक पीछे वाले इसके बाजू वाले cerebrum में, तो हमने ऐसा बना दिया। ये कैसे वेंट्रिकल होते हैं, लेटरल वेंट्रिकल होते हैं। कैसे होते हैं, लेटरल वेंट्रिकल। समझे बात को कैसे बोल रही हूँ। मान लो कि मैं ऐसी खड़ी हूँ तो एक वेंट्रिकल, एक वेंट्रिकल इधर है और सेम वेंट्रिकल इधर भी है, तो लेटरल हो गए ना, किनारे किनारे ऐसे हो गए, किनारे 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 किनारे, तो हमने ऐसे बना दिया, ठीक है। इस डक्ट का नाम जानने की जरूरत नहीं है आपको, ओके। आगे बात करते हैं दूसरा वेंट्रिकल क्या है बच्चों, वेंट्रिकल मतलब फ्लूइड फिल्ड चैम्बर्स, ठीक है। ये हो गया अपना थर्ड वेंट्रिकल। थर्ड वेंट्रिकल आपने कहां पर पढ़ा है बच्चों, बताइए? थर्ड वेंट्रिकल पढ़ा है एज अ डाइएनसेफेलॉन, ठीक है। ये तीनों वेंट्रिकल किसका पार्ट है, ये तीनों वेंट्रिकल है फोर ब्रेन का पार्ट, ठीक है। ये तीनों वेंट्रिकल किसका पार्ट हो गए, फोर ब्रेन का पार्ट, ठीक है। अगर आपको याद होगा तो यहीं पर हमने थर्ड वेंट्रिकल में ही हमने एपिथैलेमस, हाइपोथैलेमस और थैलेमस पढ़ा, अभी वापस से पढ़ रहे हैं। अब इस थर्ड वेंट्रिकल से एक डक्ट पास होती है जिसे हम कहते हैं सेरिब्रल एक्विडक्ट, ठीक है। ये आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। एक डक्ट पास होती है जिसे हम कहते हैं सेरिब्रल डक्ट, सेरिब्रल एक्विडक्ट, या इसी को हम कहते हैं डक्ट ऑफ आइटर, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, डक्ट ऑफ आइटर, ठीक है, duct of Iter. Duct of Iter कहां से पास होती है ये आपको पता होना चाहिए। डक्ट ऑफ आइटर पास होती है, pass from the mid brain. कहां से पास होती है बच्चों, मिड ब्रेन से पास होती है। मिड ब्रेन में कोई चैम्बर नहीं होता। चैम्बर, तीन चैम्बर तो कहाँ है आपके फोर ब्रेन में, मिड ब्रेन से सिर्फ ये पाइप पास होती है। और ये हो गया fourth ventricle. Fourth ventricle, fourth ventricle जो है ये आ, क्या कहते हैं, ये कहाँ होता है, ये होता है हिंड ब्रेन में, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि दो तीन वेंट्रिकल कहाँ है ऊपर के, वो है फोर ब्रेन में, ठीक है। फिर उसके बाद आ गया डक एक्विडक्ट आ गई, duct of cerebral aqueduct, duct of Iter, उसके बाद एक चैम्बर हुआ फोर्थ वेंट्रिकल। ये वेंट्रिकल की पोजीशन है। इतने वेंट्रिकल आपके कहाँ पाए जाते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम मतलब कि ब्रेन में पाए जाते हैं। अब इनको एक एक करके मैं ड्रॉ करना आपको सिखाऊंगी। आ जाओ मेरे बच्चों, ये वाला जो डायग्राम है ना इसको हमको वापस से बनाना पड़ेगा। आ जाइए, थोड़ा सा बड़ा बनाऊंगी तो आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दिस इज द, बड़ा बड़ा बनाते हैं। This is what, this is the, ठीक है, ये हो गया छेद जिसे हम कहते हैं फोरामेन ऑफ मैग्नम, जिससे स्पाइनल कॉर्ड बाहर आती है। एक एक करके डायग्राम देखते जाना तो बढ़िया मजेदार शानदार समझ में आएगा, ठीक है। ऐसा लेते हैं अपन। ये हो गया अपना मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, ऐसा बनाते हैं अपन। ये हो गया अपना मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, ठीक है, ये हो गया अपना बच्चों मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, ठीक, ये हो गया अपना मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, कोई टेंशन तो नहीं इसमें। अब हम देखो ध्यान से कैसे बना रही हूं मैं। पहले हमने डायरेक्शन कैसी रखी थी, पहले हमने डायरेक्शन ऐसी रखी थी, ठीक है, अब हम इसको उलट दिए हैं ऐसा, ठीक है, समझ रहे हो बात को क्या बोल रही हूं मैं, है? पहले हमने डायरेक्शन ऐसी रखी थी, अब हम डायरेक्शन को उलट दे रहे हैं। कैसे करेंगे वो देखिए आप। मेड्यूला ऑब्लोंगेटा के बाद अब हम बात कर रहे हैं पॉन्स की, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं बच्चों, पॉन्स की। चलिए देखते हैं पॉन्स वेरोलाई कैसे बनाएंगे हम लोग। चलो पॉन्स वेरोलाई, सो ये हो गया अपना पॉन्स, ठीक है। ये याद रखना कि एक साइड हमें चौड़ा रखना है, ये अब पिछला हिस्सा हो गया, अगला हिस्सा हो गया। पहले अपन ने उल्टा बनाया था, ये अगला बना दिया था, उधर पिछला, ठीक है। डिपेंड करता है ऐसे खड़े हो, ऐसे देख रहे हो या ऐसे देख रहे हो, डिपेंड करता है, ठीक है। पहले हम कैसा देख रहे थे, ऐसा देख रहे थे, और अब हम कैसा देख रहे हैं, ऐसा देख रहे हैं, ठीक है। आइए अब हम लोग पॉन्स के बाद what we have to do, हमको क्या बनाना है वो ध्यान से देखिए। किस कलर से बनाऊं यार, ठीक, चलिए अब हम बना लेते हैं एक मिड ब्रेन, ठीक है। हम एक मिड ब्रेन बना लेते हैं। मिड ब्रेन को हम एक घर जैसा बनाते हैं, ठीक है। Let me make the mid brain as a घर, ठीक है ना। ये मिड ब्रेन बना लिया मैंने। आइए अब समझते हैं क्या क्या समझते हैं, ध्यान से समझो। अब क्या हुआ, ध्यान से समझिए। संजय भैया नाम का एक आदमी, ठीक, इस जगह पर खड़े हो गए, ठीक है, इस जगह पर संजय भैया खड़े हो गए, डन है। अब संजय भैया जो है वो सोच रहे हैं क्या करूं मैं, ठीक, वो क्या करें, क्यों, वो इस छेद से देख रहे हैं नीचे, और वो देख रहे हैं कि नीचे पानी भरा हुआ है, ठीक, पूरा पानी भरा हुआ है। अब ध्यान समझना, तो वो क्या करे, ध्यान से समझना, आ, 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 किस कलर से बनाऊं, इस कलर से, ब्लू कलर से, ठीक है। उन्होंने देखा कि नीचे देख रहे हैं और वो इस पानी की ट्यूब से, ध्यान से देखना, इस पानी की ट्यूब से संजय भैया, ये पानी है ना पूरा, पानी मतलब सीएसएफ, इस पानी के ट्यूब से तैरते हुए यहाँ आए, ठीक है। इस पानी के ट्यूब से संजय भैया तैरते हुए यहाँ आए। अगर आपको पता होगा, मैं लेबल करूंगी तभी आपको क्लियर होगा। दिस इज द पॉन्स, इधर साइड लेबल कर देती हूँ, उधर साइड डायग्राम बना देती हूँ, ठीक है। This is the medulla oblongata, this is the mid brain, and ये हैं प्यारे संजय भैया जो नीचे झांक रहे हैं और मन है इनका तैरने का, तैरते हुए नीचे आए। संजय भैया यहाँ पहुंच गए, यहाँ पहुंच गए, ठीक है, यहाँ पे पहुंच गए संजय भैया तैरते हुए, ठीक, कोई टेंशन नहीं। अब पॉन्स और मेडुला ऑब्लोंगेटा के डोर्सल साइड पर हमने क्या पढ़ा बच्चों? पीछे साइड पर हम क्या पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं सेरिबेलम, ठीक है। हम ब्लैक कलर से नहीं बनाऊंगी सेरिबेलम, मुझे एक अच्छा कलर चाहिए सेरिबेलम के लिए, ये ले लेती हूँ, ठीक है। तो ये क्या हुआ भैया? सेरिबेलम, ठीक, ध्यान से समझना, ये बना दिया अपन ने सेरिबेलम, ठीक है। अब समझना बात को, ये जो चीज आपको दिख रही है ना, ये चौड़ी ट्यूब आ रही है, ये ट्यूब यहां पर जाकर, ये ट्यूब यहां पर जाकर, यहां पर जाकर चौड़ी हो गई, ठीक है। ये ट्यूब यहां पर जाकर कैसी हो गई, अच्छा से बनाऊं थोड़ा सा, ये ट्यूब यहां पर जाकर कैसी हो गई, थोड़ा cerebrum भी हमको चौड़ा बनाना पड़ेगा, सेरिबेलम भी। ये ट्यूब यहां पर जाकर कैसी हो गई, थोड़ी सी चौड़ी हो गई। अरे यार रुक जाना, ठीक है। ये ट्यूब यहां पर जाकर ऐसे चौड़ी हो गई। अब ध्यान से समझना मैं क्या बोल रही हूँ, यहाँ पर आपको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा। ध्यान से देखो क्या हुआ। <clears throat> ये जो आपकी पाइप है जिसमें फ्लूइड भरा हुआ है, जो मिड ब्रेन से होते हुए गुजर रही है, ठीक। अब मिड ब्रेन से कौन सी पाइप मैंने आपको पढ़ाई थी गुजरती है, बताइए मुझे। मिड ब्रेन से गुजरती है, बताइए, सेरिब्रल एक्विडक्ट। यहाँ पर सेरिब्रल एक्विडक्ट बताया मैंने, सेरिब्रल एक्विडक्ट। अब ये सेरिब्रल एक्विडक्ट जो है ये जाकर पेनिट्रेट करती है किसके बीच में, पता है आपको? ध्यान से समझना बात को, किसके बीच में पता है आपको? ये देखिए, दो cerebrum के बीच में, यहाँ दो बनाना पड़ेगा मुझे। क्या बोला मैंने, ध्यान से समझो। मिड ब्रेन से एक ट्यूब आ रही है जिसमें cerebrum भरा, सी एस एफ भरा हुआ है। जैसे ही वो पॉन्स मेडुला के पिछले हिस्से में cerebrum होता है, यहाँ cerebrum होता है, ठीक है। cerebrum के दो हाफ्स हैं, cerebrum के क्या हैं बच्चों, दो हाफ्स हैं, ठीक है। तो ये जो जैसे ये पाइप आई, जैसे मान लो ये पाइप आई, ठीक है, ये पाइप आई अपनी, ठीक है, और ये पाइप जो है यहां जाकर ये ऐसा चौड़ी हो गई, ठीक है, ये यहां जाकर ऐसा चौड़ी हो गई, डन। अब ये जो चोंच है ना इसकी, ये वाली जो चोंच आप देख रहे हो इसकी, ये पता है किसके बीच में घुस रही है? दो सेरिबेलम के बीच में घुस रही है ये। अब मैं अब इसको बीच से घुसाता हुआ दिखाई नहीं दे, दिखा नहीं सकती क्योंकि मेरे पास तो एक ही बोर्ड है। तो आपको समझना है कि एक सेरिबेलम ये और एक सेरिबेलम ये, ऊपर से ट्यूब आ रही है, जैसे ये ऐसे लगे हुए हैं, सपोज that ये साइड बाय साइड लगे हुए हैं, ठीक है। ऊपर से ऐसी एक ट्यूब आ रही है, ये सर, एक सेरिबेलम ये, एक सेरिबेलम ये, ठीक है। ऊपर से मिड ब्रेन से एक ऐसी ट्यूब आ रही है और वो ट्यूब जो है ऐसे घुस गई, चोंच जो है उस ट्यूब की यहाँ घुस गई दो सेरिबेलम के बीच में, दो सेरिबेलम के बीच में, और एक चैम्बर जैसा स्ट्रक्चर बना लिया, ठीक है। और वहां पर ये फ्लूइड भरा रहा। आपको पता है इसको क्या नाम देंगे आप? आप इसको नाम देंगे फोर्थ वेंट्रिकल।
क्या देंगे इसको नाम आप? फोर्थ वेंट्रिकल, ठीक है। तो आप समझ गए फोर्थ वेंट्रिकल किसका, किसका हिस्सा है भैया? पॉन्स हो गया, मेडुला ऑब्लोंगेटा हो गया, सेरिबेलम हो गया, ये तीनों किसके हिस्से होते हैं बताइए मुझे? ये तीनों किसके हिस्से होते हैं बच्चों? ये तीनों तो हिंड ब्रेन के हिस्से होते हैं। I don't think so कि इसमें कोई कंफ्यूजन होना चाहिए, ये तीनों हिंड ब्रेन के हिस्से होते हैं ना। तो ये तीनों हिंड ब्रेन के हिस्से में यही तो फोर्थ वेंट्रिकल पाया जा रहा है। एक पाइप आई, फिर से समझाऊंगी मैं आपको। देखो ये एक सेरिबेलम है, ये दूसरा सेरिबेलम है, ये दोनों सेरिबेलम ऐसे है। एक ट्यूब ऊपर से मिड ब्रेन से होते हुए आ रही है जिसमें सीएसएफ भरा हुआ है, और वो ट्यूब इन दोनों सेरिबेलम के बीच में घुस गई। ये दोनों सेरिबेलम के बीच में ट्यूब घुस गई और वहां जाके चौड़ी हो गई, और इसने क्या बना लिया बच्चों वहां पर? फोर्थ वेंट्रिकल। समझ गए आप क्या बोला मैंने? सो फोर्थ वेंट्रिकल का जो चोंच होता है, फोर्थ वेंट्रिकल का जो चोंच होती है वो सेरिबेलम के बीच में घुसी हुई रहती है, जबकि उसका बेस कहां पर होता है? पॉन्स और मेडुला ऑब्लोंगेटा के बीच में, ठीक है। ये समझ गए आप लोग, ठीक है। इसका बेस थोड़ा और अच्छा सा मैं डिजाइन कर सकती हूँ, तो मुझे कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। आओ एक अच्छा सा बेस बना देती हूँ मैं इसका, ठीक है। ये देखो, ठीक, ये यहाँ पर जाकर इस तरीके से चौड़ी हो गई, और चौड़ी बना देती हूँ, ठीक। तो ये क्या बन गया? Fourth ventricle. बेस कहाँ पर है? मेडुला, ये इसका बेस है, मेडुला और, अ, पॉन्स के बीच में इसका बेस है, और यहाँ पर सेरिबेलम के बीच में जाके चौड़ा हो गया, ठीक, फोर्थ वेंट्रिकल, ठीक। सेरिब्रल एक्विडक्ट कहाँ से होते हुए गुजर रही है? सेरिब्रल एक्विडक्ट मिड ब्रेन से होते हुए गुजर रही है। डन। अब ये जो संजय भैया हैं, अब ये वापस तैरते हुए गए, ठीक है। अब बोले यहाँ तो पूरा पानी पानी भर गया। फोर्थ वेंट्रिकल ये क्या किए, ऐसे ऊपर से तैरते हुए आए और उसके बाद वो पूरा ऐसे पॉन्ड में, this is the pond, this is a pond, ठीक है, उस पूरे पॉन्ड में तैरते हुए चले गए। वो वापस आए, वो क्या हुए बच्चों, वापस आए और फिर वो ऊपर वापस चढ़े। जब वो ऊपर, ऊपर वापस चढ़े तो उनके जीवन में और परेशानियां आई। जब वो ऊपर, ऊपर वापस चढ़े तो उन्होंने देखा कि भैया ऐसा है कि वो फिर एक टैंक के अंदर फंस गए, ठीक है। वो क्या हुआ बच्चा, बच्चे लोग, वो फिर एक टैंक के अंदर फंस गए। ध्यान समझना, जब वो ऊपर चढ़े तो उन्होंने देखा कि वो बेचारे फिर से एक टैंक के अंदर फंसे हुए हैं। थोड़ा मोटा ले लेती हूँ, है ना। वो फिर एक ऐसे टैंक के अंदर फंस गए, बहुत परेशान है बेचारे, बताओ इतने जीवन परेशानी है, तैरते हुए गए और फिर से वो एक टैंक के अंदर फंस गए। कोई टेंशन नहीं, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये एक टैंक के अंदर फंस गए, ठीक। यहाँ संजय भैया खड़े हुए हैं, थोड़े पतले संजय भैया बना देती हूँ कि दुबले पतले आदमी है बेचारे, है ना। तो यहाँ पर ये खड़े हो गए, डन। अब क्या करें, इस पूरे टैंक में क्या भरा हुआ है, इस पूरे टैंक में क्या भरा हुआ है, सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड पूरे में भरा हुआ है, ठीक। मिड ब्रेन के ऊपर ये जो टैंक रखा हुआ है, मिड ब्रेन के ऊपर ये जो टैंक रखा हुआ है, इसे मैं कहती हूं थर्ड वेंट्रिकल।
इसे मैं कहती हूं थर्ड वेंट्रिकल, ठीक है। अब थर्ड वेंट्रिकल जो है, ध्यान से समझिएगा मेरी बात जो मैं बोल रही हूं। अब यहां पर कुछ हिस्से में क्लियर करूंगी। फोर्थ वेंट्रिकल समझ में आ गया ना, इन बिटवीन फोर्थ वेंट्रिकल जो होता है वो हिंड ब्रेन का हिस्सा है, वो शुरू होता है पॉन्स और मेडुला के पास से, पिछले हिस्से से, और उसकी चोंच घुसी होती है सेरिबेलम के बीच में, ठीक है। आगे थर्ड वेंट्रिकल जो है वो मिड ब्रेन के ऊपर होता है, इसमें कुछ हिस्से होते हैं, ध्यान से समझना। ये इसका अगला हिस्सा है, ये इसका पिछला हिस्सा है, ये अगला हिस्सा है, ये पिछला हिस्सा है, ठीक है, ध्यान समझना क्या बोल रही हूं मैं। थर्ड वेंट्रिकल का इसको अपन ऐसा ड्रॉ करते हैं तब आपको ज्यादा अच्छा क्लियर होगा, ऐसा। ओ शिट शिट, ठीक, ध्यान से देखो, इसको अपन थोड़ा अलग तरीके से ड्रॉ करते हैं, इसकी डायरेक्शन चेंज करते हैं, इसको अपन ऐसा ड्रॉ करते हैं, ठीक है। अब ये हो गया चैम्बर, ठीक है, ये हो गया चैम्बर, ठीक, ध्यान से समझना। अब ये हो गया इसका अगला हिस्सा, ये हो गया पिछला हिस्सा, ठीक। अब इस अगले हिस्से में ध्यान समझना, संजय भैया यहाँ पे खड़े हुए हैं अपने, यहाँ पर खड़े हुए हैं संजय भैया, और वो क्या कर रहे हैं, बढ़िया फ्लूइड फील्ड भरा हुआ है यहाँ पर, पूरे में फ्लूइड भरा हुआ है सीएसएफ। इस अगले हिस्से पर यहाँ पर होती है पीनियल ग्लैंड, ठीक है। ये आपका कौन सा वेंट्रिकल है पता है, ये आपका थर्ड वेंट्रिकल है, मिड ब्रेन के ऊपर होता है थर्ड वेंट्रिकल। थर्ड वेंट्रिकल का जो अगला हिस्सा होता है, आगे वाला हिस्सा होता है, उसमें जुड़ी होती है पीनियल ग्लैंड, ठीक है। पीनियल ग्लैंड मैंने मेलेटोनिन नाम का हार्मोन निकालती है जो कि आपका स्लीप साइकिल वगैरह कंट्रोल करता है, ठीक है। ये अगला हिस्सा हो गया। इस पीनियल ग्लैंड को, और एक हेबेन्यूला न्यूक्लियस होता है, खैर उसको छोड़िए, इस हिस्से को हम कहते हैं एपिथैलेमस। अब यहाँ पर लिख दूंगी एपिथैलेमस, फिर मिड ब्रेन बनाने में मुझे cerebrum बनाने में दिक्कत होगी, तो यहाँ पर लिखती हूँ मैं। इस हिस्से को हम लोग क्या कह लेते हैं, इस हिस्से को मैं कह लेती हूँ एपिथैलेमस। क्या कह लेती हूँ बच्चों मैं इसे, एपिथैलेमस। डन हो गया। अब इसके लेटरल साइड पर, इस वेंट्रिकल के दोनों तरफ, एक उधर और एक इधर, ठीक है, वेंट्रिकल है तो एक इधर और एक इधर, ठीक है, एक सॉलिड स्ट्रक्चर होता है, एक इधर हो गया बच्चों और एक इधर हो गया, ठीक है। ये सॉलिड स्ट्रक्चर कुछ नहीं है, this is a nucleus. Nucleus मतलब ग्रुप ऑफ साइटॉन। इसे मैं कहती हूँ थैलेमस, यहां लिखती हूँ मैं, इसे मैं कहती हूँ थैलेमस। थैलेमस एक रिले सेंटर होता है जो सिग्नल को ले जाता है और सिग्नल को लेकर आने में मदद करता है, ठीक है। और जब भैया ऐसा है कि संजय भैया बोले कि अब मैं यहाँ तैरूंगा, अरे भैया यहाँ तैरे तो देखे तो उनके पास तो जमीन ही नहीं थी, तो कोई टेंशन नहीं है। यहां पर जो जमीन है, ध्यान समझना, इस वेंट्रिकल की जो जमीन है, this is the जमीन जहां पे संजय भैया आप तैरेंगे, इसकी जमीन को हम कहते हैं हाइपोथैलेमस। क्या कहते हैं हम इसे, हाइपोथैलेमस। क्या समझे आप?
थर्ड वेंट्रिकल के सबसे आगे के हिस्से को, सपोज दैट ये हो गया थर्ड वेंट्रिकल। देखो मैं बना के दिखाती हूँ आपको, यही एक्चुअली यही डायग्राम होता है, इतनी कहानी सुनाने का मतलब यही था मेरा, ठीक। ये है मान लो आपका थर्ड वेंट्रिकल, ठीक है, थर्ड वेंट्रिकल। तो थर्ड वेंट्रिकल की छत को, आगे आगे का हिस्सा ना छत है ये, थर्ड वेंट्रिकल की छत को हम कहते हैं एपिथैलेमस, ठीक है। फ्लोर को हम कहते हैं हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस। इनकी दीवारों को हम कहते हैं थैलेमस। बस बच्चों ये याद रखना आपको, ऐसा ही डायग्राम बनेगा ये, ठीक है। और यहां पर प्रेजेंट होती है पीनियल ग्लैंड, यहां पर क्या प्रेजेंट होती है पीनियल ग्लैंड, और नीचे प्रेजेंट होती है पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड। समझ गए आप बात? ऐसे बनाना है आपको। और इस पूरे स्ट्रक्चर को हम डायएनसेफेलॉन कहते हैं। डायएनसेफेलॉन कुछ नहीं, थर्ड वेंट्रिकल के आसपास प्रेजेंट होने वाली चीजें। थर्ड वेंट्रिकल के किनारे किनारे क्या प्रेजेंट है? थैलेमस। ऊपर क्या प्रेजेंट है? एपिथैलेमस। नीचे क्या प्रेजेंट है? हाइपोथैलेमस। एपिथैलेमस में क्या प्रेजेंट होते हैं? क्या प्रेजेंट होता है? पीनियल ग्लैंड। पीनियल ग्लैंड को ही लोग एपिथैलेमस कह रहते हैं, कोई टेंशन मत लेना। फ्लोर में क्या होता है? हाइपोथैलेमस होता है, जिसमें पिट्यूटरी ग्लैंड होती है। डन हो गया, इतनी बात समझ में आ गई। यहाँ पर क्या प्रेजेंट होती है? पिट्यूटरी ग्लैंड। बना दिया मैंने उधर, आप और देख सकते हो। अब समझो, अब हालांकि मेरे पास जगह नहीं है इसलिए मैं कोई एक लाइट कलर ले लेती हूँ। Let me take the grey colour, क्योंकि cerebrum का जो वो होता है वो ग्रे ही कलर का होता है। अब मैं यहाँ से बनाना शुरू करती हूँ, ठीक है। ये देखो यहाँ से बनाती हूँ, this is the cerebrum, ठीक है। cerebrum में आपने क्या देखा कि पूरा थर्ड वेंट्रिकल अंदर चला गया। ये थर्ड वेंट्रिकल जो होता है ना बच्चों, ध्यान समझना, ये थर्ड वेंट्रिकल जो होता है ये कंटिन्यू होता है। ये लाल कलर नहीं लूंगी यार, कौन सा कलर लूं? कलर का बहुत ज्यादा मारा मारा है यहाँ पे। हम्म, पिंक कलर से तो ले लिया, ये ले लेते हैं। अब ब्लू भी ले लिया है यार, कौन सा कलर लूं? ये ले लेती हूँ, ग्रे ले, ये ले लेती हूँ। अब यहां से एक वेंट्रिकल ये है, ध्यान समझना, थर्ड वेंट्रिकल से ही कंटिन्यू होते हैं फर्स्ट और सेकंड, ठीक है। और ध्यान से समझना कैसे होते हैं ये, आपको भी याद होगा तो मैंने कैसे बनाए थे फर्स्ट और सेकंड वेंट्रिकल। फर्स्ट और सेकंड वेंट्रिकल कैसा बनाया था? ऐसा और ऐसा, और फिर इससे जुड़ा हुआ अपन ने क्या बनाया? Third ventricle. थर्ड वेंट्रिकल से जुड़े हुए होते हैं फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट और सेकंड जो है वो लेटरल वेंट्रिकल है। क्यों? क्योंकि जो cerebrum होता है वो कैसा होता है? ऐसा। तो एक फर्स्ट वेंट्रिकल इधर होगा और सेकंड वेंट्रिकल इधर होगा। तो अगर हम ब्रेन को ऐसा देख रहे हैं तो एक वेंट्रिकल मुझे यहां दिखाई देगा, और अगर ऐसा देख रहे हैं तो एक वेंट्रिकल मुझे ऐसा दिखाई देगा, और अगर मैं ऐसे दिख रही हूं तो दोनों वेंट्रिकल मुझे ऐसे दिखाई देंगे। अब मैं ऐसा कैसे बनाऊं? तो इसलिए एक ये बना दिया मैंने और इसी के ऊपर एक ये बना दिया। तो ये हो गया फर्स्ट वेंट्रिकल, ये हो गया सेकंड वेंट्रिकल, और ये कहाँ पाए जाते हैं? cerebrum में पाए जाते हैं। समझ में आई बात? तो आप क्या देख रहे हो? आप ये देख रहे हो कि each ventricle is connected to each other. समझ गए बात मेरी?
पूरे जो वेंट्रिकल होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे से। जैसे कि ये हो गया फोर्थ वेंट्रिकल से कनेक्टेड है, डक्ट ऑफ, uh, एक्विडक्ट कनेक्टेड है, फिर बस थर्ड वेंट्रिकल कनेक्टेड है, फिर फर्स्ट और सेकंड वेंट्रिकल कनेक्टेड है। फर्स्ट और सेकंड वेंट्रिकल cerebrum के दोनों हिस्सों में पाए जाते हैं, इसलिए मैंने ऐसे बनाया है, ठीक है। थर्ड वेंट्रिकल क्या है, वो कुछ नहीं, उसके चारों तरफ जो, अ, क्या प्रेजेंट होते हैं, स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, इनको हम कहते हैं क्या बच्चों, इन्हें हम कहते हैं डायनसेफेलॉन। इस हर हिस्से का एक पर्टिकुलर फंक्शन है, very important function, very important function, समझ रहे हो ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन है। एपिथैलेमस का फंक्शन है, हाइपोथैलेमस का तो इतना भयंकर, बिल्लू भयंकर फंक्शन है इंपॉर्टेंट, और थैलेमस का तो कहने ही क्या। आ गई बात समझ में इतनी, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं। तो क्या हो गया, थर्ड वेंट्रिकल का ऊपर एपिथैलेमस, नीचे हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस से पिट्यूटरी ग्लैंड, एपिथैलेमस से पीनियल ग्लैंड, और इसी के जस्ट ऊपर क्या होते हैं फिर ये फर्स्ट और सेकंड वेंट्रिकल। समझ में आ गई बात, चार वेंट्रिकल समझ गए आप, सब में क्या भरा होता है ये समझ गए आप, डन हो गई इतनी बात, ठीक है। अब हम शुरू करते हैं। तो मैंने अभी आपको क्या पढ़ा दिया, वेंट्रिकल्स पूरे पढ़ा दिए, क्लासिफिकेशन बता दिया, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये, ठीक है। जब तक मैं ये नहीं बताती आपको कभी समझ में नहीं आता, तो आपको पता होना चाहिए फोर्थ वेंट्रिकल कहाँ है। Fourth ventricle starts from the hind brain in between the pons and medulla oblongata, the चोच of the hind brain will goes in between the cerebellum, so collectively we called as the fourth ventricle is a part of hind brain, that's it, ठीक है। आप लोगों को मैं एक और चीज दिखाती हूँ, देखो मैं लेकर भी आई हूँ आपका किसका, वेंट्रिकल्स का डायग्राम, ध्यान से देखो, आ जाओ आ जाओ मेरे बच्चे सब। कभी-कभी तो लगता है कि कभी-कभी तो लगता है कि जो मैं पढ़ाती हूँ वही क्वेश्चन आता है, और ये बात सही भी है। चलो देखो आ जाइए, देखते हैं हम लोग। सबसे पहले हम लोग कौन सा वेंट्रिकल देखते हैं, हम नीचे से देखते हैं क्योंकि अपन ने नीचे से पढ़ा है। देखो कहाँ से देखते हैं बताओ, कहाँ गया यार, ये देखो लेटरल वेंट्रिकल दिख रहे हैं आपको, ये देखो थोड़ा सा मोटा कलर लेती हूँ मैं, ये देखो एक लेटरल वेंट्रिकल ये दिख रहा है इधर साइड, और एक ऐसे ही उधर भी cerebrum होगा तो ये, ठीक है। तो ये क्या हो गए आपके लेटरल, एक हो गया वेंट्रिकल ये, एक वेंट्रिकल ये हो गया, तो ये है लेफ्ट लेटरल वेंट्रिकल। लेफ्ट मतलब इधर होगा, जैसे मान लो कि ये इधर खड़ा है ना, ऐसे खड़ा है ये आदमी, तो ये लेफ्ट लेटरल वेंट्रिकल हो गया, और इधर वाला राइट लेटरल वेंट्रिकल होता है। और कहाँ प्रेजेंट है देखो ये कहाँ प्रेजेंट है, ये cerebrum में प्रेजेंट होते हैं। डन हो गई इतनी बात, cerebrum is the part of fore brain, done. उसके बाद ये किससे कनेक्टेड होते हैं बच्चों, these are the, they are the connected with what, they are connected with third ventricle. तो कनेक्टेड है ना थर्ड वेंट्रिकल से, देखो ये देखो ये थर्ड वेंट्रिकल यहां से कनेक्टेड है फर्स्ट और सेकंड से, और किससे कनेक्टेड है, यहां से देखो निकल रही है duct of Iter, this is what, this is the mid brain, पीछे दिखाई दे रहा है देखो ऐसे देखो यहां से दिखा, ये देखो ये डक्ट पीछे से दिखाई दे रही है ना आपको, ये पीछे से निकल रही है मिड ब्रेन की डक्ट है, this is the aqueduct, duct of Iter, ठीक है। और फिर देखो ये तैरते हुए संजय भैया आए और कहाँ पे पहुंच गए हैं, कहाँ पहुंच गए, हिंड ब्रेन में पहुंच गए हैं, ठीक है। और हिंड ब्रेन पे यहाँ पर क्या होगा भैया, पॉन्स और मेड्यूला होगा, ठीक है। ये देखो पॉन्स और मेड्यूला होगा यहाँ पर, और फिर ये तैरते हुए बीच में कहाँ घुसे, कहाँ घुसे, देखो चौड़ा हो गया, पॉन्ड हो गया इन बिटवीन द सेरिबेलम, ठीक है। और फिर ये यहाँ से कंटिन्यू हुआ, डन, समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत? और फिर ये वापस तैरते हुए गए। सो ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ वेंट्रिकल। डन, क्लियर हो गई आपको इमेज, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं इसमें, डन हो गई। अब देखो ध्यान से, so what we have learn till now, अब हमने वेंट्रिकल सारे सीख लिए कि ब्रेन में कौन-कौन से चैम्बर होते हैं। फोर ब्रेन के तीन हिस्से होते हैं, ठीक है। We have to study three parts of the brain, forebrain, midbrain and hindbrain. Forebrain के तीन हिस्से होते हैं, एक होता है cerebrum, ठीक है, एक होता है cerebrum, ठीक है, दूसरा होता है olfactory lobe, ठीक है, दूसरा होता है olfactory lobe, और तीसरा होता है डाइएनसेफेलॉन, डाइएनसेफेलॉन, ठीक है। आज की क्लास में हम डिटेल में बात करेंगे cerebrum के बारे में। So let's start with the cerebrum. बच्चों इतनी बात क्लियर हो गई ना आपको? ओके बच्चों, तो अब हम शुरू करेंगे cerebrum. समझ में आ गई बात? फोर ब्रेन का सबसे जो लार्जेस्ट पार्ट होता है वो cerebrum होता है। सो आज हम अभी पढ़ने वाले हैं cerebrum के बारे में। चलिए देखते हैं cerebrum क्या है, वो कहानी अभी आप समझोगे, बहुत आसान है, कुछ भी टेंशन नहीं लेना है। जितने भी शरीर में डिसीजन होते हैं कि हंसना है, रोना है, किसी को कूटना है, धुनना है, सारी चीजें जो हैं हम cerebrum से ही काम करवाते हैं। तो cerebrum के पास डिसीजन मेकिंग का सेंटर होता है कि हमें क्या काम करना है और क्या काम नहीं करना है। So let's start with the first part of the forebrain. अगर आपको दिख रहा होगा, अच्छा ऊपर से जब हम ब्रेन को देखते हैं ना तो हमें cerebrum ही दिखाई देता है। आ गई बात समझ में? ऊपर से जब हम ब्रेन को देखते हैं तो सबसे पहले हमें cerebrum ही दिखाई देता है, बाकी सब उसके नीचे ही होता है। तो फोर ब्रेन के basically we have three parts, ठीक है। आज हम दो पार्ट्स के बारे में डील करेंगे, cerebrum एंड olfactory lobe, ठीक है। cerebrum के बारे में हम शुरू कर रहे हैं। अगर आप देख रहे होंगे तो look at this, this is the cerebrum, ठीक है। ये सबसे बड़ा पार्ट होता है आपके ब्रेन का। समझ में आ गई बात? ये ऑल्फैक्टरी बल्ब है, इसके बारे में पढ़ाऊंगी, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। आइए, ventricles of brain हमारा हो ही गया है। Let's start with the cerebrum. चलिए सबसे पहले हम लोगों को देखना है कि ये क्या होते हैं cerebrum. आइए देखिए, सबसे पहले मैं आपको समझाती हूँ कि अगर आप cerebrum को देखें ऊपर से तो वो बहुत ज्यादा आपको कैसा दिखाई देगा, फोल्डेड दिखाई देगा। समझ में आई बात? अगर आप cerebrum को देखें तो आपको बहुत ज्यादा फोल्डेड दिखाई देगा, ठीक है, बहुत ज्यादा इस तरीके से। चलो ओके, इस तरीके से आपको आपका cerebrum पूरा फोल्डेड नजर आता है। कभी आपने सोचा कि ये क्या चीजें हैं, what is this, ये क्या है? हाँ, ये फोल्ड क्या होते हैं? ये जो आपका एक्स बहुत ज्यादा फोल्डेड एरिया दिखाई दे रहा है, we are studying about the cerebrum. Cerebrum जो होता है ये बहुत ज़्यादा फोल्डेड दिखाई देता है। ये क्या होते हैं बच्चों? These are the sulcus and gyri, ठीक है। These are what? These are the sulcus and gyri. क्या होते हैं सल्कस एंड गायरी, वो अब आपको देखना है। देखिए ये जो उभार, ध्यान से देखिएगा आप लोग, ये जो उभार आपको दिखाई दे रहे हैं, दीज आर द सल्काई, ठीक है, सल्काई या सल्कस, ठीक है, सल्काई कहते हैं। और ये जो धसाव आपको दिखाई दे रहे हैं, दीज आर द गायरी। अब कभी आपने सोचा कि ये फोल्ड क्यों पाए जाते हैं ब्रेन में? ये फोल्ड ब्रेन में सिर्फ और सिर्फ इसलिए पाए जाते हैं ताकि हम ज्यादा से ज्यादा नर्व्स को यहाँ पर एकोमोडेट कर सकें, ज्यादा से ज्यादा सेल बॉडी इस जगह पर आ सके, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि सेल बॉडी ऊपर होती है और एक्सॉन नीचे जाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा सेल बॉडी अगर इनके फोल्ड्स में पाई जाएंगी तो आदमी ज़्यादा इंटेलिजेंट होगा बच्चों। अच्छा, लोग कहते हैं कि ये बहुत इंटेलिजेंट है, ये बहुत गधा है, किस बेसिस पे कह देते हैं हम लोग? एक्चुअली आईक्यू लेवल होता है, पर आईक्यू लेवल भी किस पे डिपेंड करता है? इन फोल्ड्स पे। So if you have lots and lots and lots of folds into your brain, आप ज़्यादा इंटेलिजेंट रहोगे। आई बात समझ में? तो अगर आपको बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बनना है तो आपके ब्रेन में बहुत ज़्यादा फोल्ड होने चाहिए। तो मैडम अगर हमारे पास बचपन से ही फोल्ड नहीं तो हम क्या करें? कोई टेंशन नहीं है, आप जो है मैथ सॉल्व करो, आप अबैकस सॉल्व करो, सुडोको सॉल्व करो, कोई भी ऐसी चीज़ें खेलो कूदो जिससे आपके दिमाग पर दबाव बढ़े और आपके दिमाग के फोल्ड इंक्रीज हो जाए। मैंने बहुत सारे ऐसे बच्चों को देखा, इवन मैं खुद भी देखती हूँ कि बचपन में मैं इतना नहीं पढ़ती थी, पर जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई पढ़ाई के प्रति मेरा इंटरेस्ट बढ़ता गया और मैं पढ़ने लगी। तो बहुत सारे बच्चे बचपन में नहीं पढ़ते पर बड़े होकर वो इतने होशियार हो जाते हैं कि अच्छे अच्छों को पीछे छोड़ देते हैं। तो जो जितना मेहनत करेगा ना बच्चों, उसको सफलता उतनी भले ही हल्की देर में मिले पर मिलती ज़रूर है, क्योंकि धीरे धीरे दिमाग के ऊपर प्रेशर डाल डाल कर हम दिमाग पे फोल्ड्स को इंक्रीज कर लेते हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा न्यूरॉन वहाँ पर एकोमोडेट करते हैं। जितनी ज़्यादा न्यूरॉन्स होंगे उतना ज़्यादा आप सिग्नल ट्रांसमिशन कर पाएंगे, मेमोरी स्टोर कर पाएंगे, सो ऑन सो चीज़ें, ठीक है। सल्कस एंड गायरी क्लियर हो गया आपको कि फोल्ड होते हैं। अब आप ध्यान से समझिएगा मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं। अगर आप ब्रेन को ऊपर से देखें, जैसे कि एक आधा फोल्ड, एक आधा ब्रेन का डायग्राम ऊपर से होगा मेरे पास, अ, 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 ऊपर से नहीं है क्या, सारे साइड वाले ही है, ऐसे ही है, चलो कोई बात नहीं, दिखाती हूँ मैं आपको, रुकिएगा। ओके, सो अगर मैं देखूं ऐसा, ध्यान से देखो, अगर मैं देखूं ब्रेन को ऊपर से, तो ब्रेन ऊपर से जब मैं देखूंगी ना तो मुझे cerebrum दिखाई देगा।
cerebrum जो होता है वो दो पार्ट में डिवाइड रहता है, राइट एंड लेफ्ट। इन दोनों पार्ट्स को हम सेरिब्रल हेमिस्फीयर कहते हैं। समझ में आ गई बात? So cerebrum is divided into two part and two continuous part, एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया, इसे हम कहते हैं सेरिब्रल हेमिस्फीयर। सेरिब्रल हेमिस्फीयर ऊपर से आपको जुड़े हुए नहीं दिखाई देंगे, पर पीछे या नीचे से वो जुड़े हुए रहते हैं बच्चों। समझ में आई बात? पीछे या नीचे से वो जुड़े हुए रहते हैं, ये बात आपको याद रखिएगा। और वो जिस पार्ट से जुड़े हुए रहते हैं उसे हम कहते हैं कॉर्पस कैलोसम। ये कॉर्पस कैलोसम क्या है? What is the corpus callosum? क्या समझा आपने? दो सेरेब्रल हेमिस्फीयर भले ही ऊपर से ना जुड़े हो, पर वो पीछे या नीचे से जरूर जुड़े हुए रहते हैं। समझ में आ गई बात? अब अगर आपसे पूछा जाए, ध्यान समझना, एक सेरिब्रल हेमिस्फीयर भले ऊपर से ना जुड़ा हुआ पर पीछे नीचे से ऐसे करके ऐसे करके जुड़ा हुआ रहता है। ये किस चीज से जुड़ा हुआ होता है? ये जुड़ा हुआ होता है कार्पस कैलोसम से। क्या होता है कार्पस कैलोसम? कार्पस कैलोसम कुछ नहीं है, these are the thick band of the neurons. अब आप मेरी बात को यहाँ पर और क्लियर होगा, ध्यान से समझिएगा क्या बोल रही हूं मैं। देखो ध्यान से देखो, कार्पस कैलोसम क्या है ये? ये है थिक बैंड, ध्यान से समझो, थिक बैंड ऑफ एक्सॉन्स, ठीक है। क्या है ये? Thick band of axons. अब ध्यान से समझना मेरी बात को। सपोज that कि ये एक सेरिब्रल हेमिस्फीयर है, ठीक है, ये एक सेरिब्रल हेमिस्फीयर है, थोड़ा बड़ा बनाती हूँ, है ना। सपोज that कि ये एक सेरिब्रल हेमिस्फीयर है और ये दूसरा सेरिब्रल हेमिस्फीयर है, समझना ना मेरी बात को। अब मेरे को ऊपर से देखती हूँ तो मुझे कोई कनेक्शन नहीं दिखाई दे रहा है, पर ये किसके पार्ट है? This is the, this is the left cerebral hemisphere, ठीक है, hemisphere, and this is the right cerebral hemisphere, ठीक है, आर सी एच, ओके। अब क्या बोल रही हूं मैं, अब अगर आपको क्या लगता है कि अगर मैंने इस, इस वाले सेरिब्रल हेमिस्फीयर से सोचा तो क्या इस वाले दिमाग को सिग्नल नहीं जाएगा क्या? हाँ, कि ऐसा है कि इस दिमाग से मैं कुछ और सोच रही हूँ, उस दिमाग से मैं कुछ और सोच रही हूँ। कभी ऐसा होता है क्या? कभी आपने देखा है क्या कि ये दिमाग कुछ सोच रहा है, ये दिमाग कुछ सोच रहा है? दर्द हो सकता है कि यहाँ दर्द हो रहा है, यहाँ दर्द हो रहा है, पर कलेक्टिवली ब्रेन एक ही चीज सोच रहा है कि आज मुझे आलू के पराठे लंच में खाने हैं। तो कुल मिला के मेरा पूरा ब्रेन एक ही चीज सोच रहा है कि नहीं सोच रहा है? तो इसका मतलब क्या है कि अल्टीमेटली कोई भी पार्ट कुछ भी थिंक करे, कोई भी एरिया कुछ भी करे, पर मैसेजेस जो होते हैं वो दोनों को पहुंच जाते हैं। कैसे पहुंचते हैं वो ध्यान से देखो।
अगर मान लो ये क्या पड़े हैं, दिस इज द, uh, साइटॉन, ठीक है, दिस इज द साइटॉन, समझ गए। इधर एक, इधर मैं ब्लू का बना देती हूँ, दिस इज द साइटॉन, ठीक है। ये क्या है, सब साइटॉन है, न्यूक्लियस जिन्हें हम कह सकते हैं। ये निकले इनके एक्सॉन, ये एक्सॉन कहाँ जा रहे हैं, इधर, ये जा रहे हैं एक्सॉन बेटा इधर, ध्यान समझना, ये एक्सॉन में it is just the diagrammatic representation, मैं कार्पस कैलोसम समझाने की कोशिश कर रही हूँ। और इसके एक्सॉन जा रहे हैं इधर, ध्यान से समझेंगे मेरी बात को, इसके एक्सॉन जा रहे हैं इधर, ये गए इसके एक्सॉन इधर। अब आप क्या देख रहे हैं कि there is a thick band, यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, थिक बैंड दिखाई दे रहा है ना। ये थिक बैंड किसका दिखाई दे रहा है आपको बताइए, एक्सॉन का दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? और इस थिक बैंड ऑफ एक्सॉन को मैं क्या कहती हूँ मेरे बच्चों, इसे मैं आप कहती हूँ, ए, ए, आ, देखो एक्सॉन लिख दिया मैंने, इसे मैं कहती हूँ कार्पस कैलोसम। क्या कहती हूँ बच्चों इसे मैं, इसे मैं कहती हूँ कार्पस कैलोसम। मेरे बच्चों को इतनी बात, प्यारी सी बात, नन्ही सी बात, छोटी सी बात समझ में आई कि दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर कोई आवारागर्दी कर नहीं रहे हैं। दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर, cerebrum कोई एक पार्ट नहीं है, दो पार्ट होते हैं उसके, एक ये हो गया, एक ये हो गया। दोनों पार्ट ऊपर से ऐसे ऊपर से जुड़े नहीं होते, वो नीचे से जुड़े होते हैं ऐसे करके। नीचे से जुड़े हुए उस पार्ट को हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं कार्पस कैलोसम। आई बात समझ में? तो अगर हम कट करें तो हमें कार्पस कैलोसम दिखाई देगा। It is what? It is nothing, it is the area where the, it is the thick band, thick band वाला एरिया जिसमें ग्रुप ऑफ एक्सॉन प्रेजेंट होते हैं। तो अगर cerebrum के कोई एक पार्ट कुछ भी सेंस जनरेट कर रहा है या कोई सिग्नल ट्रांसमिट कर रहा है तो वो सेम चीज जो है वो दूसरे cerebrum को पहुंचेगी through the corpus callosum. Corpus callosum एक मैमल ब्रेन का कैरेक्टर है। समझ में आई बात? कार्पस कैलोसम मैमेलियन ब्रेन का कैरेक्टर है। समझे आप बात को? मैमेलियन ब्रेन कैरेक्टर, समझे कि नहीं समझे? मैमेलियन ब्रेन का कैरेक्टर है, ठीक है। तो अगर आप कभी मैमेलियन ब्रेन के बारे में पढ़ रहे हैं या किसी को बता रहे हैं तो आप बताओ उसको कि जो से-, जो ब्रेन आप देखते हैं उसके नीचे भी और हिस्से होते हैं, पर ऊपर का जो हिस्सा आपको दिख रहा है वो एक थिक बैंड से कनेक्टेड होता है, वो कुछ नहीं एक्सॉन है, ताकि हम कोऑर्डिनेट कर सके कि इसको भी दे दो उसको भी दे दो, दोनों भाई भाई हैं तो दोनों के बीच में लड़ाई नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। कार्पस कैलोसम हो गया, फोल्ड सल्कस एंड गायरी हो गया, सल्कस और सल्कस इज द उभार, गायरी इज द, अ, धसाव, जहां पर बहुत से सारे न्यूरॉन एकोमोडेट होते हैं, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, देखिए सो क्या देखा, cerebrum is the major part of the brain which is most develop in the humans. Cerebrum consist of two cerebral hemisphere, both cerebral hemisphere connected each other by thick nerve called as corpus callosum. Done हो गई इतनी बात, ठीक है। This is the corpus callosum, ठीक, ये कटा नहीं है, वो ऐसे काट दोगे ब्रेन को अगर मैं दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर को अलग कर दूं, ठीक है, तो ये बैंड आपको ऐसा दिखाई देगा। देखो अगर मान लो ये ऐसा जुड़ा था, एक और जुड़ा था, इसके बीच से काट दिया तो ये अलग हो गया, ये अलग हो गया। देखोगे तो ये आपको कार्पस कैलोसम दिखाई दे रहा है, this is the corpus callosum. और ये जो छेद छेद है ना, ये देखो मैं थोड़ा मोटा कर लेती हूँ, ये जो एरिया दिखाई दे रहा है this is the corpus callosum, और जो छेद दिखाई दे रहे हैं these are the ventricles, ठीक है। ये कार्पस कैलोसम है, ये ये, ठीक है, और इसी बैंड से उधर वाला भी कनेक्टेड है। अभी इसे काट दो तो समझ में आ जाएगा। और ये जो छेद दिखाई दे रहा है this is the ventricle, ठीक है। कौन सा वेंट्रिकल, कौन सा ventricle, first and second ventricle. एक वेंट्रिकल ये हो गया और इसी के पीछे एक और होगा सेकंड वेंट्रिकल, ठीक है। समझ में आ गई बात, इसमें कोई बात नहीं। This is the cerebellum, ठीक है, मैं आपको समझा देती हूँ। देखो यहीं से, this is the medulla oblongata, this is the medulla oblongata, this is the, this is the pons varolii, this is the mid brain, this is what बच्चों, this is the mid brain, this is the third ventricle, ठीक है, this is the third ventricle, this is the first ventricle, इसी के पीछे सेकंड वेंट्रिकल, और ये हो गया सेरिबेलम। देखो बिल्कुल सीधी बात है, कोई टेंशन ही नहीं लेना इसमें, ठीक है। चलिए आइए आगे देखते हैं क्या बोल रही हूं मैं। देखो अब cerebrum जो होता है वो अलग अलग लोब्स में डिवाइड होता है। समझे बात को मेरी आप, क्या बोला मैंने? cerebrum जो होता है वो अलग अलग लोब्स में डिवाइड होता है। Cerebrum is the largest part of the brain which performs so many, so many, so many activities. आई बात समझ में? बहुत सारी एक्टिविटीज को वो कंट्रोल करता है। जितने भी डिसीजंस होते हैं वो सारे cerebrum ही कंट्रोल करता है, ठीक है। अब cerebrum में चार लोब्स होते हैं, चार एक सेरिब्रल हेमिस्फीयर में, चार दूसरे सेरिब्रल हेमिस्फीयर में, तो cerebrum में टोटल आठ लोब्स होते हैं। आप लोगों ने एट क्रेनियल बोन्स पढ़ी है ना, उन्हीं के आधार पर ये लोब्स होते हैं, ठीक है। तो सबसे फ्रंटल बोन होती तो फ्रंटल लोब भी होगा, so this is the frontal lobe, ठीक है। सबसे ज्यादा एडवांस पार्ट जो होता है ना वो फ्रंटल लोब ही होता है। आई बात समझ में? फ्रंटल लोब, ये हो गया फ्रंटल लोब, ठीक है बच्चों, फ्रंटल लोब डन। और ध्यान समझो, ये हो गया फ्रंटल लोब, कोई दिक्कत बोलो। ये हो गया पराइटल लोब, ये हो गया पराइटल लोब, ठीक है। ये हो गया टेम्पोरल लोब, टेम्पोरल लोब, ठीक है। ये हो गया occipital lobe, occipital lobe done. ये हो गया सेरिबेलम, ये हो गया मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, ठीक है। खैर छोड़ो, अभी ये मेडुला ऑब्लोंगेटा बेटा से लेना, लेना देना नहीं है। तो cerebrum is the largest part of the brain, जिसके अंदर ये चार लोब पाए जाते हैं। ये तो एक हिस्सा है, इसके पीछे भी एक हिस्सा होगा cerebrum का, तो वहां पे चार, चार दूनी आठ, ठीक है। अब ध्यान से समझना, cerebrum का काम होता है डिसीजन मेकिंग, ठीक है। देखो ध्यान से क्या बोल रही हूं मैं।
फ्रंटल लोब और पैराइटल लोब के बीच में ऐसे एक सल्कस होता है। सल्कस इज द दीवार जो सेपरेट करता है। इसे आप कहते हो सेंट्रल सल्कस। क्या कहते हो इसे आप? सेंट्रल सल्कस, ठीक है। क्या कहते हो इसे आप? Central sulcus. अब आपको ध्यान से समझना है क्या बोल रही हूं मैं, बिल्कुल ध्यान से समझो, नहीं तो काम गड़बड़ हो जाएगा। कैसा? cerebrum में तीन एरियाज होते हैं, समझे आप? cerebrum में तीन एरियाज होते हैं, three areas present in the, three areas present into the cerebrum. तो cerebrum में कितने हिस्से होते हैं बच्चों? बेसिकली तीन एरियाज होते हैं, ठीक। cerebrum the largest part, आठ लोब्स होते हैं, चार एक तरफ चार एक तरफ, दोनों लोब cerebrum कार्पस कैलोसम से अटैच रहते हैं बच्चों, ठीक है। cerebrum में बेसिकली तीन एरियाज होते हैं, ध्यान समझेंगे मेरी बात, नहीं तो काम गड़बड़ हो जाएगा। सबसे पहला जो पार्ट होता है वो होता है सेंसरी एरिया, सेंसरी एरिया, ठीक है। एक होता है मोटर एरिया, या इसको ऐसा लिखती हूं। दूसरा होता है एसोसिएशन एरिया, और तीसरा होता है मोटर एरिया, ठीक है। तीन एरियाज cerebrum में होते हैं, ठीक। ये क्या लिख दिया मैंने, क्या है कुछ समझ में नहीं आ रहा, देखो ध्यान समझना। cerebrum में तीन एरियाज होते हैं, अब आपको यहां पर ध्यान से समझना है। देखो ये जो सेंट्रल सल्कस आपको, आओ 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 आओ, ये जो आपको सेंट्रल सल्कस दिखाई दे रहा है, सेंट्रल सल्कस जो दो लोब्स को अलग अलग करता है, जैसे इनके बीच में भी सल्कस होगा, ठीक है, फिर यहाँ पर भी सल्कस होगा, यहाँ पर भी सल्कस होगा। तो सल्कस कुछ नहीं होता, ये दीवारें होती हैं जो दो लोब्स को अलग अलग करती हैं, ठीक है। सेंट्रल सल्कस के पीछे, आओ आओ आओ, ये क्या होते जा रहा है यार, सेंट्रल सल्कस के पीछे ध्यान से समझो, सेंट्रल सल्कस के पीछे एक एरिया होता है, दिख रहा है आपको, ये एक एरिया, ऐसा एक एरिया होता है, ठीक है। तो रेड से ही बना देती हूँ, ब्लैक से बना देती हूँ, है ना। सेंट्रल सल्कस के पीछे ये एक एरिया होता है, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों, इसे हम कहते हैं somato sensory area, somato sensory area, sensory area ही है ये, ठीक है। Somato sensory area, central sulcus जो कि फ्रंटल और पैराइटल लोब को अलग करता है, इसके जस्ट पीछे एक एरिया होता है, ठीक है, जिसे हम सोमैटो सेंसरी एरिया कहते हैं। डन, समझ में आई बात। ये सोमैटो सेंसरी एरिया क्या है, सेंसरी एरिया है, मतलब क्या होगा, सिग्नल यहां पर आएगा। समझे मेरी बात को, क्या बोला मैंने, सेंसरी एरिया मतलब सेंस आएगा, ठीक है, सिग्नल आएगा, सिग्नल आएगा यहाँ पे, मोटर मतलब जाएगा, डन। सिग्नल क्या होगा बच्चों, यहाँ पर आएगा, आगे सिग्नल लिख दिया मैंने, सिग्नल आएगा, डन है। अब यहाँ पर ठीक है, सेंट्रल सर्कस के पीछे कौन सा एरिया है, सोमैटोसेंसरी एरिया। कैसा है बच्चों, सोमैटोसेंसरी एरिया। कौन से सिग्नल आते हैं इस पे, इस पे आते हैं टच का सिग्नल, ठीक है, पेन का सिग्नल, ठीक है, और कोल्ड का सिग्नल, प्रेशर का सिग्नल, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो ये सारे सिग्नल आते हैं। अब देखो जो गर्मी है, ठीक है, जो टेम्परेचर का सिग्नल होता है वो हाइपोथैलेमस से होता है, पर नॉर्मल जो नॉर्मल सेंस होता रहता है, कोल्ड लग रहा है हल्का हल्का, ज्यादा टेम्परेचर का सिग्नल हमें हाइपोथैलेमस से लगता है, पर नॉर्मल चीजों का सिग्नल हमें यहाँ से लगता है, ठीक है। मोटर एरिया जो सिग्नल लेकर जाएगा, ध्यान समझना, मोटर एरिया जो सिग्नल लेकर जाएगा, ठीक है, सिग्नल लेकर जाएगा, ठीक है, समझ गए। तो ये एसोसिएशन एरिया क्या है, what is association area? At association area पता क्या होता है? एसोसिएशन एरिया हमको क्या करवाता है, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग करवाता है। ध्यान समझना, एसोसिएशन एरिया इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग करवाता है। मतलब क्या हुआ इसका, देखो क्या हुआ, तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड, ध्यान समझना, जैसे मान लो पेन है, समझो पेन, पेन की बारे में बात कर रहे हैं। मेरे दोस्त ने, मेरे किसी बहुत ही फास्ट फ्रेंड ने मुझे एक घुसा मार दिया जिससे मुझे बहुत दर्द हुआ, ठीक है। सेंस आया, सेंसरी cerebrum के सेंसरी एरिया पे सेंस आया कि भैया दोस्त ने मार दिया है घूसा। एसोसिएशन एरिया ने उस सिग्नल को प्रोसेस किया, ठीक है, एसोसिएशन एरिया ने उस सिग्नल को प्रोसेस किया। प्रोसेस क्या किया? प्रोसेस ये किया कि ऐसा है शिप्रा बेटा, जो तुम्हें मार रहा है ना ये तुम्हारा दोस्त है। प्रोसेस ये हुआ कि जो मुझे मार रहा है घुसा खींच के वो मेरा दोस्त है। तो मोटर सिग्नल ने बोला, मोटर सिग्नल जो है और एसोसिएशन एरिया से सिग्नल कहाँ गया, मोटर सिग्नल पे। और मोटर एरिया से क्या आते हैं, नर्व्स बाहर आते हैं और फिर वो स्पाइनल कॉर्ड में आएंगे, हमारे हाथों में जाएंगे और सिग्नल हमें मिलेगा और हम हंस के बोलेंगे अरे भाई यार मत मारो यार, ठीक। यहीं पर अगर हमें किसी पापी पुरुष ने मारा होता या किसी हमारे दुश्मन ने मारा होता तो पेन का ही सिग्नल है ना, दोनों पेन के ही सिग्नल है। एक मेरे दोस्त ने मुझे गुस्सा मारा, एक मेरे किसी दुश्मन ने मारा, दोनों से सेम पेन हुआ। पर अब मेरे एसोसिएशन एरिया पे क्या सिग्नल गया कि मुझे दर्द हुआ, मुझे किसी ने मारा, पर एसोसिएशन एरिया ने मुझे इंफॉर्मेशन प्रोसेस की और उसने ये बोला कि शिप्रा जो तुम्हें मार रहा है वो तुम्हारा दुश्मन है, तो तुम्हें क्या आना चाहिए, तुम्हें गुस्सा आना चाहिए। तो अब क्या सिग्नल प्रोसेस हुआ, सिग्नल कैसा प्रोसेस हुआ कि मेरा दोस्त नहीं, अभी ये मेरा दुश्मन है। अब एसोसिएशन एरिया से सिग्नल कहाँ गया? मोटर एरिया में। मोटर एरिया को ये बताया गया कि भैया सामने वाला दुश्मन है, और जैसे ही सामने हमको घुसा पड़ा हमने पलट के एक घुसा खींच के मारा। तो एसोसिएशन एरिया हमको ये बताता है कि क्या, कैसा रिस्पॉन्स करना। दोनों में ही सेम चीज हुई ना, दोनों में ही सेम चीज हुई, दोनों में पेन हुआ, ठीक है। अब एक और बहुत बेहतरीन टच का अब मैं बताती हूँ, टच का बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल बताती हूँ। देखो, भाई बहन का टच, माँ बाप का टच, ठीक, और किसी एक्स वाई जेड पर्सन का टच, दोनों में डिफरेंस होता है ना, ठीक है। जब हमें हमारे, हम अपने माई भाई बहन का हाथ लगता है तो हम, हम उसके टच को समझते हैं, पर एक्स वाई जेड किसी बाहर का पर्सन का हाथ लग जाए हमारे ऊपर तो उस टच, टच का सेंसेशन आपको अलग होता है कि नहीं होता? दोनों तो टच है, फिर हमको कैसे समझ में आया कि ये माँ बाप का टच है, ये भाई बहन का टच है, ये हस्बैंड का टच है, ये किसी एक्स वाई जेड किसी बाहर के पर्सन का टच है? कैसे हम जान जाते हैं कि हमारे परिवार वाले जो हैं हमें टच कर रहे हैं तो हमें अच्छा फील होगा, इससे कोई स्ट्रेस नहीं है, पर अगर कोई बाहर वाला हमें टच करे तो हमें बुरा फील होना चाहिए। ये हमें बताता है एसोसिएशन एरिया। ब्रेन में प्रेजेंट होता है एक एसोसिएशन एरिया। कोई भी सिग्नल, देखो टच का सिग्नल सेंसरी नर्व लेके जा रही है ब्रेन की ओर, ठीक है, सेंसरी नर्व लेके जा रही है, सेंसरी एरिया में उन्होंने सिग्नल दे दिया। अब वो सेंसरी एरिया जो है सिग्नल किसको देगा? एसोसिएशन एरिया को, कि भैया बताओ कि ये टच अच्छा है ये अच्छा नहीं है। एसोसिएशन एरिया ने बोला कि नहीं ये टच अच्छा नहीं है, तो अब हम सिग्नल ये जो टच वाला जो कि अच्छा नहीं है उसको किसको देंगे? मोटर नर्व को। मोटर जो एरिया है cerebrum का वो सिग्नल वापस देगा, आपका सिग्नल वापस आएगा मिड ब्रेन, मिड ब्रेन से कहाँ आएगा? पॉन्स, पॉन्स से आएगा मेडुला ऑब्लोंगेटा, मेडुला ऑब्लोंगेटा से आएगा स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड से निकलेंगी नर्व्स, नर्व्स पहुंचेंगी आपके हाथ में और आप एक पड़ाक से एक लपाड़ा उसको लगा देंगे कि हमको आज के बाद ऐसा मत करना। समझ में आया ना एसोसिएशन एरिया का क्या काम होता है? एसोसिएशन हमको ये बताता है कि क्या चीज़ ठीक है और क्या चीज़ ठीक नहीं है। इसीलिए कभी भी अगर किसी का एसोसिएशन एरिया cerebrum का गड़बड़ हो जाए ना, तो वो समझ नहीं पाता कि उसको उसके लिए क्या सही है और क्या गलत है। समझ में आ गई बात आपको? अब इन तीनों एरिया की मैं आपको पोजीशन बताती हूँ। देखो, सोमैटोसेंसरी एरिया के पीछे ही, ठीक है, सोमैटोसेंसरी एरिया के पीछे ही प्रेजेंट होता है आपका कौन सा? एसोसिएशन एरिया, ठीक है, एसोसिएशन एरिया, ठीक है, सोमैटोसेंसरी एरिया के पीछे ही प्रेजेंट होता है आपका एसोसिएशन एरिया। बहुत सारे सोमैटोसेंसरी एरिया आपके cerebrum में हो सकते हैं और उनका खुद का एसोसिएशन एरिया होता है। पर आपको मैं बता दूं कि जो मोटर एरिया होता है वो पूरे cerebrum के लिए एक ही होता है, जो फ्रंटल लोब पे पाया जाता है। समझ में आ गई बात? क्या बोला मैंने आपको? मोटर एरिया जो होता है वो फ्रंटल लोब में पाया जाता है। सोमैटोसेंसरी एरिया जो है कहां पर दिखाई दे रहा है अभी? सेंट्रल सर्कल्स के पीछे, उसी के जस्ट पास होता है एसोसिएशन एरिया। अब कान खोल के मेरी बात सुनियो, जो ना तुम सुनियो तो फिर कुछ नहीं समझ में आई हो बेटा, ठीक है, ध्यान समझना।
अब हम लोग बात कर रहे हैं किसी और की, प्रेशर की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। पढ़ाई से बहुत ज़्यादा प्रेशर है, पढ़ाई से बहुत ज़्यादा जो लोग सुसाइड कर लेते हैं, कैसे उनका क्या टेंडेंसी होती होगी उसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं अपन। देखिए, पढ़ रहे हैं हम लोग, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, नहीं हो पा रहा है एग्जाम में, ठीक है, तो कैसे माइंड सेट चेंज होता है ध्यान समझना। देखो क्या होता है कि अपन बहुत पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत पढ़ाई कर रहे हैं, तो हमारे ब्रेन में एक प्रेशर जनरेट हो रहा है। तो प्रेशर का सिग्नल कौन लेके जा रहा है? सेंसरी न्यूरॉन, ठीक है। हम पढ़ाई कर रहे हैं सपोज that, तो सेंसरी न्यूरॉन जो है वो सिग्नल लेकर आए, स्पाइनल कॉर्ड से अंदर घुसे, स्पाइनल कॉर्ड से वो कहाँ गए? ऊपर गए मेडुला ऑब्लोंगेटा, मेडुला ऑब्लोंगेटा से पॉन्स, पॉन्स से मिड ब्रेन, मिड ब्रेन से वो पहुंच गए cerebrum. cerebrum में जब वो पहुंचे तो वो कहाँ गए? सोमेटोसेंसरी एरिया में सिग्नल को दे दिया, भैया ये लो तुम अपना। अब वो सिग्नल कहाँ जाएगा? एसोसिएशन एरिया में। अब एसोसिएशन एरिया दो तरीके की चीजें सोच सकता है, ठीक है। एसोसिएशन एरिया ये सोच सकता है, ठीक है, दो दिमाग दो प्रकार के प्रेशर होता है ना। एक प्रेशर ऐसा होता है जो हमको ये बताता है कि भैया ऐसा है कि ये अच्छा है, ये बुरा है, ठीक है। पढ़ाई में कभी-कभी ऐसा होता है कोई बात नहीं, हम आज नहीं सक्सेस हुए कल तो हो ही जाएंगे ना। तो अभी एसोसिएशन ये बोल रहा है कि नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं सक्सेस नहीं हो पाऊंगा, तो एसोसिएशन एरिया ने ये सिग्नल भेजा, उसने किसको दे दिया? मोटर को। अब मोटर सिग्नल लेकर किसको आया? मोटर, मोटर जो सेंटर है उससे सिग्नल कहाँ पर आए? उससे सिग्नल आए भैया ऐसा है कि मिड ब्रेन, मिड ब्रेन से पॉन्स, पॉन्स से मेडुला, मेडुला से स्पाइनल कॉर्ड, और फिर वो चले गए आगे की ओर और आदमी ने सुसाइड कर लिया। तो देर आर एसोसिएशन एरिया जो हमें बताते हैं कि क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है। हालांकि it is just a chance of second, chance of second यार, एक सेकेंड में आदमी का एसोसिएशन एरिया उससे क्या करवा लेगा अपन को ये पता नहीं है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई अभी। तो अब हम क्या सीखे हैं अभी तक कि पेराइटल लोब जो होता है यहाँ पर, यह ये जो पेराइटल लोब होता है यहाँ पर ये सेंसरी लोब होता है, जितने भी सेंसेस होते हैं वो यहाँ की ओर आते हैं, ठीक है। देखो एक बात याद रखना, अभी पढ़ाऊंगी भी मैं, जितने भी सेंस होते हैं वो किसके थ्रू आते हैं? वो सब आते हैं सेंसरी नर्व के थ्रू आते हैं। नर्व क्या होती है? These are the group of axons, ठीक है। कुछ नहीं है, nerves are the group of axon. Cell body बाहर पड़ी रहती है और पूरा जो है एक्सॉन ऊपर की ओर आता है। ऊपर की ओर जो आ रहा है वो है सेंसरी सिग्नल और वो सेंसरी एरिया में डिलीवर कर दिया जाता है। सेंसरी एरिया के बाद वो किसको डिलीवर किया जाता है? एसोसिएशन एरिया को। एसोसिएशन एरिया जो है वो ये बताता है, वो वो क्या करता है, वो बता देता है अच्छा है, बुरा है, कैसा है, ठीक है कि नहीं है, ठीक है। उसके बाद वो मोटर एरिया को सिग्नल दे देता है, उसके बाद वो सिग्नल मोटर एरिया को दे देता है। मोटर एरिया जो है अब वो कमांड भेजता है, किसको भेजता है? देखो देखो क्या होता है, मैंने आप लोगों को पढ़ाया है कि जितने भी सेल बॉडीज होते हैं, ग्रे कलर से बनाती हूं मैं, जितने भी सेल बॉडीज होते हैं वो सब यहाँ पड़े हुए रहते हैं, ठीक है। जितने भी सेल बॉडीज होते हैं वो सब यहाँ पड़े हुए रहते हैं, which is called as cerebral cortex. और फिर यहाँ से क्या निकलता है बच्चों, एक्सॉन निकलता है। क्या निकलता है, एक्सॉन निकलता है। पढ़ा अपन लोगों ने। तो मोटर एरिया के में जो एक्सॉन्स पड़े रहते हैं ये कैसे सिग्नल, सिग्नल जो है वापस लेकर जाते हैं, ठीक है। तो एसोसिएशन एरिया हमको ये बताता है कि कैसे क्या काम करना है अपने को, और उसके बाद वो डिसीजन किस पे छोड़ देता है, मोटर एरिया पे। मोटर एरिया कहाँ प्रेजेंट होता है, मोटर एरिया प्रेजेंट होता है फ्रंटल लोब में। ये वापस भेजता है सिग्नल किसके थ्रू होते हुए, किसके थ्रू होते हुए भेजेगा बच्चों, सबसे पहले सिग्नल आएगा आपके मिड ब्रेन में, मिड ब्रेन से आएगा पॉन्स, पॉन्स से आएगा मिडल ऑब्लोंगेटा, फिर स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड से निकलेंगे स्पाइनल नर्व्स, और सिग्नल जो है पर्टिकुलर ऑर्गन में जिसे रिस्पॉन्स करना है उसे भेज दिया जाएगा। तो पेराइटल लोब में आपने क्या देखा कि सेंसरी एरिया है, किस चीज का सेंस आता है यहाँ पे, टच का, टच का, कोल्ड का, पेन का, प्रेशर का, टेम्परेचर का, इसका सिग्नल यहाँ पर आता है, ठीक है। लिख दूं यहाँ पे टच, टच, अरे यार टच, पेन, प्रेशर, ठीक है, ये सारे सिग्नल यहाँ पर आते हैं। मोटर एरिया जो है वो इन सारे सिग्नल को रिवर्ट करता है कि टच फेमिलियर है या नहीं है, पेन जो है किस वजह से हो रहा है, दोस्त के घुसा मारने से हो रहा है, दुश्मन के घुसा मारने से हो रहा है, प्रेशर अच्छा है बुरा है, पढ़ाई का प्रेशर झेल नहीं पा रहे हैं, पढ़ाई का प्रेशर झेल पा रहे हैं, ये एसोसिएशन एरिया मोटर एरिया को बताता है, मोटर एरिया उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स करता है। अब एक और चीज मैं आपको बताती हूँ, देखो आ, बहुत सारे सेंसरी एरियाज होते हैं, उन सबका एसोसिएशन एरिया होता है, पर मोटर एरिया फ्रंटल लोब पे होता है और वो एक होता है। अब यहाँ पर ये फ्रंटल लोब का ये वाला जो एरिया है, ध्यान से समझना, फ्रंटल लोब का जो ये वाला एरिया है, this is called as pre frontal lobe. Frontal lobe का जो ये वाला एरिया है, दिस इज द फ्रंटल, लिख रही हूँ देखो मुझे, फ्रंटल लोब का जो ये वाला, फ्रंटल लोब का जो ये वाला हिस्सा है, this is called as pre frontal lobe, ठीक है। क्या कहला रहा है ये बच्चों, this is the pre frontal lobe. ध्यान से देखना, ये वाला एरिया सामने वाला। बहुत कभी कभी आपने जैसे देखा होगा कि आपकी मम्मी आपको ये बोलती हैं कि ऐसे करके बैठे रहते हैं अपन ऐसे करके, तो मम्मी ये बोलती है हाथ हटा इधर से, ऐसे करके अपन ऐसे बैठे रहते हैं क्लास में, तो आपके दोस्त बोलते हैं अरे अरे हाथ हटाओ यहाँ से, ये क्या कर रहे हो आप। आपको पता है कि ऐसा क्यों बोलते हैं वो? बोलिए। जितनी भी कॉम्प्लेक्स चीजें आपके बॉडी में होती हैं, जितनी भी कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज आपकी बॉडी में होती हैं, वो इसी की वजह से होती हैं, ठीक है। जितनी भी कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज हैं वो प्री फ्रंटल एरिया की वजह से होती हैं। समझ में आ गई बात? जैसे कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको लर्निंग बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाती है, कि कुछ बच्चे जैसे मेरे ही लेक्चर आपने देखे होंगे तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको बहुत जल्दी याद हो जाता होगा, कुछ बच्चे ऐसे होते होंगे जिनको लेक्चर बार-बार देखना पड़ता होगा। तो जिनको एक बार में याद हो गया इसका मतलब ये कि उनका प्री फ्रंटल लोब जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है। प्री फ्रंटल लोब और क्या बताता है हम लोगों को? प्री फ्रंटल लोब जो है वो जितनी भी, जैसे मैथ्स कोई बहुत अच्छा सॉल्व कर लेता है तो इसका मतलब ये कि उसका मैथ्स बहुत स्ट्रांग है क्योंकि उसका प्री फ्रंटल लोब जो है वो स्ट्रांग है, ठीक है। उसके बाद मैं अगर बात करूं कि पर्सनालिटी, ठीक है, पर्सनालिटी की बात करती हूं अपन, ठीक है। अगर मैं बात कर रही हूँ पर्सनालिटी की तो आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत दब्बू किस्म के होते हैं, हालांकि ग्रूमिंग का भी एक बहुत बड़ा वो होता है, पर आपने देखा होगा कि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वो आतंकी होते हैं, इतने कॉन्फिडेंट होते हैं कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, गलत भी करते हैं पर वो ऐसे आंखों में आंख मिला के बोलते हैं कि लगता है हम ही सही हैं, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि कुछ भी कर लें, मतलब कितना भी अच्छा काम करें पर वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। समझ में आ रही बात? तो इसका ये जो पर्सनालिटी जितनी ज़्यादा बोल्ड होती है, it is just it is due to this pre frontal lobe, frontal lobe का जो एरिया होता है उसकी वजह से होती है। नेक्स्ट इज क्रिएटिविटी, ठीक है। क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी का मतलब ये है कि अगर कोई बहुत अच्छा ड्राइंग बनाता है, कोई बहुत अच्छा गाना गाता है, कोई बहुत अच्छा डांस करता है, किसी की बहुत अच्छी हैंडराइटिंग है, तो ये सब क्या है, क्रिएटिव है। उसका प्री फ्रंटल लोब जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। इंटेलिजेंस भी जो है वो प्री फ्रंटल लोब पर ही डिपेंड करती है। इंटेलिजेंस, समझ में आई बात? इंटेलिजेंस भी जो है वो प्री फ्रंटल लोब पर ही डिपेंड करती है। समझ गए आप लोग इतनी बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं, ठीक है। अब आपको, ठीक है, तो जितनी भी कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज हो रही है, देखो जैसे कि सोचना, समझना, अच्छे से बोलना, ठीक है, अच्छे से ड्राइंग करना, किसी से अच्छे से बात करना, अच्छे एटिकेट्स होना, बहुत जल्दी मैथ सॉल्व करना, बहुत जल्दी मैथ सॉल्व करना, बहुत जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करना, किसी चीज़ का जल्दी याद हो जाना, जितने भी पर्सनालिटी को डेवलप करने वाली चीज़ें होती हैं ना, वो सब प्री फ्रंटल लोब में पाई जाती हैं। तो पैराइटल लोब का फंक्शन समझ में आ गया, फ्रंटल लोब का आ गया। एक और चीज़ बताती हूँ, ध्यान समझना। मोटर एरिया, मोटर एरिया मतलब क्या होता है? मोटर एरिया तो हमेशा सिग्नल लेकर वापस ही जाता है। मोटर एरिया पर यहाँ पर एक और मोटर एरिया होता है बच्चों, पता है आपको, दो NEET 2016 में शायद तक ये क्वेश्चन आया है, दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह में आया हुआ है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पर एक और सेंटर होता है जिसे हम कहते हैं ब्रोकाज सेंटर, थोड़ा बड़ा लिख देती हूँ यहाँ पर। यहाँ पर एक सेंटर होता है जिसे हम कहते हैं ब्रोकाज सेंटर, ठीक है। ब्रोकाज सेंटर जो है वो किस चीज के लिए है?
मोटर है, मोटर है मतलब वो क्या देता है, कमांड देता है, ठीक है। सेंसरी से कमांड आता है ब्रेन की ओर और मोटर से कमांड जाता है ब्रेन से ऑर्गन की ओर, ठीक है। ब्रोका क्या है, ये किसका कमांड देता है, ये कमांड देता है, मैं कहाँ पर लिखूं यार, आई तो डोंट हैव ज्यादा जगह, चलिए यहाँ पे लिख देती हूँ। ब्रोकास जो मोटर एरिया पे जो ब्रोकाज, अ, एरिया होता है, मोटर कहाँ पर पाया जाता है, ये फ्रंटल लोब में पाया जाता है, ठीक है। ब्रोका एरिया जो है ये किसको कमांड देता है, ध्यान से समझना, ये किसको कमांड देता है, it give command to your lips, it give command to your lips and your tongue. किसको कमांड देता है, लिप्स को कमांड देता है और टंग को कमांड देता है। काहे के लिए कमांड देता है, स्पीच के लिए कमांड करता है, ठीक है, ठीक है, स्पीच के लिए कमांड देता है, समझे आप। <clears throat> जैसे कि मन में आप बहुत सारी चीजें सोच लिए हैं, ठीक है, पर अगर आप उसको स्पीच में कन्वर्ट नहीं कर पा रही है, आपका टंग, आपका लिप्स, आपका माउथ, तो आप कितना भी सोचते रहिए, आप बल बल ऐसे बोलते रहोगे, क्योंकि आपका ब्रोका सेंटर अगर एक्टिव नहीं रहेगा, ब्रोका सेंटर प्रॉपरली कमांड आपके लिप्स और टंग को नहीं देगा, तो आप प्रॉपरली स्पीच फॉर्म नहीं कर पाएंगे। जो लोग स्टैमर करते हैं, जो लोग हकलाते हैं, जो लोग तुतलाते हैं, उनका प्रॉब्लम यही है कि उनका जो, अ, फ्रंटल लोब पर जो ब्रोका सेंटर होता है ना, वो सही तरीके से काम नहीं करता, या मोटर कमांड सही तरीके से नहीं दिया जाता है लिप्स और टंग को, जिसकी वजह से वो सही तरीके से स्पीच फॉर्म नहीं कर पाते, अ, इसीलिए वो ढाई सही तरीके से बोल नहीं पाते। जैसे कि छोटा बच्चा जो होता है उसका ब्रोका सेंटर इतना डेवलप नहीं होता, इसीलिए वो क्या करता है, बल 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 बल, वो ऐसा नहीं कि उसके मन में थॉट नहीं है, ऐसा नहीं है कि वो बोलना नहीं चाहता, वो बोल नहीं, मतलब वो समझ नहीं रहा है चीज़ों को, ठीक है। वो भूख लगेगी तो वो कुछ कुछ अडरम बड़म अडर अडरम बडरम बडरम गडरम बडरम बोलता रहेगा, ठीक है, कट्ट पट्ट बोलता रहेगा, पर आप समझ नहीं पाओगे क्योंकि उसका Broca area is not so develop. तो उसके ब-, बॉडी में उसके लिप्स और उसके जो टंग है उसको सही तरीके से ब्रोका सेंटर से कमांड नहीं मिलता है, इसलिए वो स्पीच फॉर्म नहीं कर पाता। ब्रोका सेंटर समझ में आ गया, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। अच्छा, एक और सेंटर इससे बता देती हूँ जो कि अभी आपको बताना जरूरी है मेरे लिए। देखो ध्यान से, ये जो आपको पेराइटल और ये क्या दिख रहा है आपको टेम्पोरल लोब, इसके बीच में भी एक एरिया रहता है जो कि मैं आपको अभी ड्रॉ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ठीक है, ये क्या हो गया आपका पेराइटल और टेम्पोरल लोब, इनके बीच में एक एरिया रहता है which is called as Wernicke's area, ठीक है, वर्निकीज एरिया, क्योंकि मैं इसीलिए आपको यहीं पर बता दे रही हूँ। देखो ध्यान से, ध्यान से देखना है। ब्रोकाज एरिया के साथ ही we will discuss the Wernicke's area, ठीक है, वर्निकीज स्पेलिंग देख लेना मेरे बच्चों, ठीक है, वर्निकीज एरिया। देखो जैसे कि <clears throat> कोई मुझे बोल रहा है, सपोज that <clears throat> Shipra ma'am आप बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, ठीक है, शिप्रा मैम आप बहुत मुझे अच्छी लगती हैं, शिप्रा मैम आपका बॉडी पोस्चर बहुत अच्छा रहता है, शिप्रा मैम आप ऐसा है वैसा है। तो उसके बाद क्या होता है, मैं कुछ नहीं बोल रही हूँ, शिप्रा मैम खड़ी हूँ, मैं कह रही हूँ हम्म, हम्म, हम्म। जब तुम्हारी बात खत्म हो जाएगी, it means कि अगर तुम मुझे कुछ बोल रहे हो तो तुम्हारा ब्रोका से सेंटर जो है वो बढ़िया डेवलप है और तुम धड़ाधड़ बोले जा रहे हो। और मैं लास्ट में कैसा रिस्पॉन्स कर रही हूँ, हम्म, इसका मतलब ये कि वर्निकीज एरिया जो होता है it helps to understand the things, ठीक है। जो तुमने बोला वो ब्रोका सेंटर का है और उसके प्रति मैंने जो रिस्पॉन्स किया वो वर्निकीज सेंटर का है, ठीक है। जैसे कि मैं बोल रही हूँ today we are going to talk about the control and coordination, तुम कुछ नहीं बोल रहे हो पर धड़ाधड़ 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 तुम्हारा हाथ चल रहा है कि नहीं चल रहा है, this is the Wernicke's area, ठीक है। मैंने आज बोला कि आज हम we are going to talk about the human brain and there are three parts of the brain, forebrain, midbrain and hindbrain. तुमने कुछ नहीं बोला पर तुम्हारा हाथ लिखे जा रहा है, this is the Wernicke's area. मैंने बोला गुड मॉर्निंग बच्चों, तो तुम क्या रिस्पॉन्स दोगे, गुड मॉर्निंग मैडम। मैंने बोला क्लास में बोला सिट डाउन बच्चों, तो तुम क्या बोलोगे, थैंक यू मैडम। तो ये क्या है, ये वर्निकीज एरिया का रिस्पॉन्स है। तो ब्रोकाज एरिया के प्रति जो रिस्पॉन्स तुम देते हो वो है वर्निकीज एरिया। समझ में आई बात? Wernicke's area is present between these two lobes, ठीक है, डन हो गया। आगे अपन बात करते हैं किसकी। अच्छा, एक और चीज मैं आपको बता दूं, क्रिएटिविटी, इंटेलिजेंस, और एक और मुझे यहाँ पर फंक्शन बताना है, इमेजिनेशन, ठीक है। प्री फ्रंटल लोब का एक और काम होता है इमेजिनेशन। कुछ लोग, जो लोग जिसका जिनका फिजिक्स बहुत स्ट्रांग होता है ना, उनका ये प्री फ्रंटल लोब बहुत बहुत स्ट्रांग होता है। पूछो क्यों? वो लोग इमेजिन करते हैं चीज़ों को और बोलते हैं चलो रॉकेट प्रोपल्शन पढ़ेंगे, रॉकेट को 90 डिग्री एंगल में उगाया उगाया गया। बोलो देखो मैं तो बायो में ही रह जाऊंगी कभी हमेशा, तो उड़ाया गया, तो रॉकेट को उड़ते तो अपन ने कभी देखा नहीं, पर अपन इमेजिन कर रहे हैं ना, तो इमेजिनेशन। भगवान देखो, जब कभी भी हम भगवान की पूजा करते हैं, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, तो बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं वो भगवान को इमेजिन नहीं कर पाते, पर बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो मन मन में अपने भगवान की फोटो बना लेते हैं कि शंकर जी हैं, यहाँ पर सांप लपटा हुआ है, यहाँ पर जो है गंगा जी बाहर निकल रही हैं, यहाँ पे चंद्रमा जी लगे हुए हैं, तो इमेजिन कर लेते हैं। दिस इज, इसका मतलब है कि उनका प्री फ्रंटल लोब बहुत स्ट्रांग है। समझ में आ गई बात, कहाँ है, कौन सा है ब्रोकाज एरिया कहाँ है, ये है आपके फ्रंटल लोब में, वर्निकीज एरिया कहाँ पर है, पेराइटल और टेम्पोरल लोब के बीच में। डन हो गई इतनी बात। अब आओ समझो, तो ये हुई बात आपकी। नाउ तो भैया ऐसा है कि parietal lobe touch, taste, pain, pressure इनको फील करता है। अब अपन बात करते हैं टेम्पोरल लोब की, ठीक है। टेम्पोरल लोब में किसके सेंसेस आते हैं, यहाँ पर बनाऊंगी मैं, यहाँ पर बनाती हूं मैं, ठीक। टेम्पोरल लोब में ये टेम्पोरल लोब है, ठीक है, ये ये कौन सा हो गया, टेम्पोरल लोब का सेंसरी एरिया, ठीक है। ध्यान से समझना, ये किसका सेंसरी एरिया है, sensory area of temporal lobe, ठीक है। ये टेम्पोरल लोब का सेंसरी एरिया है। हर लोब का अपना एक सेंसरी एरिया होगा, क्योंकि सेंस जो है हर, जैसे मान लो कि टच, पेन, प्रेशर का अब cerebrum में सिग्नल आ रहा है तो वो कहाँ पर आएगा भैया, पैराइटल लोब में आएगा, तो उसका सेंसरी एरिया अलग होगा। अब मान लो कि यहाँ से सिग्नल ट्रेवल करता हुआ कहाँ पहुंचा, यहाँ पहुंचा, ठीक है। किसका, मेरे कान में किसी ने बोला, सपोज that किसी ने बोला मुझे wow you are looking so beautiful, ठीक, किसी ने मुझे बोला wow you are looking so beautiful, क्या हुआ, है ना, क्या हुआ बताओ। टेम्पोरल लोब, ये है टेम्पोरल लोब कान के पास, मुझे किसी ने बोला wow you are looking so beautiful, यहाँ पर क्या प्रेजेंट होगा, यहाँ पर प्रेजेंट होगा इसका एसोसिएशन एरिया। समझ में आई बात? यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा बच्चों, इसका एसोसिएशन एरिया। वो एसोसिएशन एरिया जो है वो क्या प्रोसेस करेगा कि भैया इनको बोला जा रहा है कि ये सुंदर लग रही हैं, तो अब वो एसोसिएशन एरिया ने ये बता दिया कि इनको ये बोला जा रहा है कि तुम बहुत सुंदर लग रही हो। या सपोज that कि कोई और बात करते, बोले छी तुम आज बहुत गंदी लग रही हो, किसी ने मेरे कान पे बोल दिया आके, तो एसोसिएशन एरिया ने बोला अच्छा अच्छा मैं बहुत गंदी लग रही हूँ, रुक जा। एसोसिएशन एरिया कहाँ सिग्नल लेके जाएगा, मोटर एरिया में, सॉरी एसोसिएशन एरिया कहाँ सिग्नल लेके जाएगा बच्चों, मोटर एरिया। मोटर एरिया एक ही है जो फ्रंटल लोब में प्रेजेंट होता है, और हर एरिया के लिए सेंसरी एरिया अलग है, ठीक है। मोटर एरिया ने भैया रिस्पॉन्स कहाँ भेजा, नीचे की ओर भेजा कि ऐसा है कि इनको एक घुसा खींच के मार दिया जाए। समझ में आई बात? या अगर मुझे कोई बोल रहा है बहुत सुंदर लग रही है तो मैं बोलूँ <laughs> बहुत सुंदर लग रही हूँ मैं, ठीक, ऐसा करूंगी कि नहीं करूंगी। तो टेम्पोरल लोब जो है किसी भी हियरिंग का आपको क्या देते हैं, रिफ्लेक्स, हियरिंग का सिग्नल देते हैं, ठीक है। टेम्पोरल लोब से आप सुन पाते हैं कि क्या हो रहा है, और सुनोगे फिर वैसा रिस्पॉन्स करोगे। तो जैसे कि मैं आज आपको बोल रही हूँ, देखना, हेलो बच्चों, this is me Shipra Tiwari, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे human brain के बारे में। धड़ाधड़ अपन एनसीईआरटी खोलने लगते हैं और human brain का Chapter खोल के बैठ जाते हैं। कैसे सुना? आपके कानों में मैंने ये बोला कि आज हम पढ़ेंगे human brain, ठीक। फिर आपके एसोसिएट, फिर क्या हुआ कि भैया ऐसा है कि कान से आपके सिग्नल गए कहाँ पर, सेंसरी न्यूरॉन से सिग्नल कहाँ पर गए, सेंसरी न्यूरॉन से सिग्नल गए स्पाइनल कॉर्ड पे, स्पाइनल कॉर्ड से सिग्नल गए मेडुला ऑब्लोंगेटा, फिर उसके बाद pons, medulla medulla oblongata pons, और उसके बाद कहाँ पर पहुंचे आपके टेम्पोरल लोब में। टेम्पोरल लोब से सिग्नल कहाँ गए, सेंसरी एरिया पे आ गए टेम्पोरल लोब के, उसके बाद गए एसोसिएशन एरिया में। एसोसिएशन एरिया को बताया गया कि ये शिप्रा मैडम है, जल्दी से बेटा ऐसा है कि पेज नंबर फलाना खोल लो क्योंकि शिप्रा मैम ये पढ़ाएगी। तुरंत सिग्नल गया, एसोसिएट हो गया, पूरा इन्फॉर्मेशन जो है एनालिसिस हो गई कि हमको क्या करना है। और फिर वो मोटर नर्व में, मोटर एरिया में गया फ्रंटल लोब के, और फिर मोटर एरिया ने बताया कि धड़ा, फिर मोटर एरिया से सिग्नल कहाँ पर आया बेटा, मोटर एरिया से सिग्नल आया आपके मिड ब्रेन, मिड ब्रेन से पॉन्स, पॉन्स से मेडुला, मेडुला से स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड से नर्व्स, नर्व से तुम्हारे हाथ, हाथ से पेज पलटना शुरू किया, ठीक है। अब अपन आते हैं last area of this Cerebellum which is the which is the बच्चों ऑसिपिटल लोब। ये इसका सेंसरी एरिया है, ठीक है, और ये इसका मोटर एरिया, एसोसिएशन एरिया, ये इसका एसोसिएशन एरिया, ठीक है। अब मान लो, ध्यान से समझना, ठीक, मेरे सामने एक बड़ा काला भैंसा खड़ा है, समझ गए, मेरे सामने काला भैंसा खड़ा है, ठीक है, समझ में आई बात। मेरे रेटिना पर एक काले भैंसे की इमेज बन गई है, समझ गए। अब वो मेरे आंख से क्या निकलती, ऑप्टिक नर्व निकलती है, ठीक। ऑप्टिक नर्व जो है वो कहाँ गई, और आपके ऑसिपिटल लोब में गई। ऑसिपिट ऑप्टिक नर्व कहाँ पर गई, ऑसिपिटल लोब में गई। ऑसिपिटल लोब से एसोसिएशन लोब में सिग्नल, एसोसिएशन एरिया में सिग्नल गया कि काला भैंसा बैठा है, हो सकता है मार दे, कूट दे, कचड़ दे, इससे अच्छा भागना है। तो फिर इस एसोसिएशन से सिग्नल कहाँ पर आएगा, मोटर एरिया में आएगा, और फिर मोटर एरिया से सिग्नल नीचे की ओर जाएगा। कहाँ की ओर जाएगा बेटा, फिर वही बात, mid brain, pons, medulla, spinal cord, nerves और तुम्हारे पैर में। और उस काली भैंस से बचने के लिए अपन दौड़ना शुरू करेंगे। तो ऑसिपिटल जो है, ऑसिपिटल एरिया क्या दिखाई, क्या बताता है हमको, कहाँ है यार ऑसिपिटल, ऑसिपिटल लोब हमको विजन के सेंसेशन देता है। एक बार समराइज कर दूं पूरी चीजें। We have four, eight lobes in the cerebrum, four here, four here, ठीक है। एक होता है फ्रंटल, ठीक है, एक होता है पैराइटल, ठीक है, एक होता है फ्रंटल, ठीक, वन इज द फ्रंटल, ठीक है, one is the parietal, one is the temporal, one is the occipital, चार इधर और चार इधर। फ्रंटल जितनी भी कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज बॉडी में होती हैं, जैसे learning, personality development, creativity, intelligence, imagination, ये सब फ्रंट प्री फ्रंटल, फ्रंटल के आगे वाले हिस्से का काम होता है, which is called as pre frontal lobe, ठीक है। उसके बाद फ्रंटल जो लोब होता है उस वहां मोटर एरियाज होते हैं, वो सिग्नल देने का काम करते हैं। हर लोब में अपना एक सेंसरी एरिया होता है जो कि अलग-अलग सिग्नल्स को लेकर आता है और फिर वो उसे एसोसिएशन एरिया को देता है, फिर वो मोटर एरियाज को देता है, फिर मोटर एरिया रिस्पॉन्स करवाता है। सबसे पहला हमने पढ़ा पेराइटल लोब, जिसमें हमने सेंस लेकर आते हैं टच के, पेन के, प्रेशर के, और फिर वो दिए जाते हैं एसोसिएशन एरिया को, और फिर वो दिए जाते हैं मोटर एरिया को, मोटर एरिया से रिस्पॉन्स मिलता है। फिर उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया टेम्पोरल के, टेम्पोरल से सेंसेस आते हैं हियरिंग के, हियरिंग के कान से आएंगे, कान से आएंगे उस पेराइटल लोब में, पेराइटल लोब से कहाँ से आएंगे, पेराइटल से ऑडिटरी नर्व जो है ना वो सिग्नल लेके जाती है पेराइटल लोब में, पेराइटल लोब से एसोसिएशन एरिया में, एसोसिएशन एरिया से मोटर एरिया में, मोटर एरिया में मान लो भागने का सिग्नल देना तो लेग्स की ओर जाएगा, पकड़ने का सिग्नल देना है तो हाथ की ओर जाएगा। ऐसे ही ऑसिपिटल में देखने का सिग्नल आता है, देखने से एसोसिएशन एरिया, फिर मोटर एरिया। अगर आप कोई खतरनाक चीज देख रहे हो भागो, अच्छी चीज देख रहे हो तो पकड़ो, ठीक है। So these are the function of cerebrum. So ये तो मैंने बहुत सा बहुत ही कम बताया। ब्रेन एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है बच्चों, ठीक है, जिसको पढ़ना, समझ पाना, गैदर कर पाना इज रियली वेरी डिफिकल्ट। मैंने अपने लेवल पे बहुत मेहनत करके पढ़ाया है आपको, मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। एक बार पूरा क्विक देख लेते हैं कि हमने आज क्या क्या पढ़ लिया।
मैंने सबसे पहले आपको ब्रेन का पूरा डिवीजन बताया कि कैसे होता है, फिर मैंने आपको ब्रेन के पूरे वेंट्रिकल्स बताए कि कितने वेंट्रिकल्स होते हैं ब्रेन में, फिर मैंने आपको एक जो है तो कार्पस कैलोसम वगैरह बताया, फिर मैंने आपको बताया cerebrum. So we have completed the first part of the forebrain, it is the largest part of the brain, इसलिए मैंने एक सेपरेट लेक्चर में आपको लिया। नेक्स्ट क्लास में मैं फोर ब्रेन, मिड ब्रेन के बारे में आपको पढ़ाऊंगी और हिंड ब्रेन में फिर सेपरेटली पढ़ाऊंगी। This is all about the first part of the forebrain. बच्चों मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि इतनी मेहनत अगर मैंने की है तो इतनी ही मेहनत, इससे तीन गुनी मेहनत आप करेंगे पढ़ने में। अगर कुछ ना समझ में आए बच्चों तो मैं हूँ ना, ठीक है, तुमको क्या है, तुमको किस बात का है डर, मैं हूँ ना, ठीक है। So this is all about the first part of the forebrain. I hope you learn and enjoy the lecture. See you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए बच्चों, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much and bye bye.